नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम पूरा का पूरा अपनी एक ही, ए, पूरी की पूरी एक क्लास के अंदर protection of women from domestic violence act 2005 हम अपना खत्म करेंगे, ताकि हमारा राजस्थान का जो अपना Judiciary का एग्जाम अपना होने वाला है उसके अंदर हमारे को कुछ हद तक क्लैरिटी हो पाएगी। और आज की क्लास को अटेंड करने के बाद में मैं आपको शर्त लगा के बोल सकता हूं कि domestic violence act के अंदर जो जो क्वेश्चंस आ सकते हैं वो आपको बहुत अच्छे से आप अटेम्प्ट कर पाओगे। साथ ही में ये सब्जेक्ट आपको बहुत पसंद आने लगेगा, समझ में आने लगेगा और अपने राइट्स के बारे में भी आपको पता रहेगा। तो पूरी की पूरी आप क्लास जरूर अटेंड करिएगा शुरू से लेके एंड तक के लिए। अब ज्यादा देरी ना करते हुए हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, हमारी एप्लीकेशन भी है Smart & Legal Guidance के नाम से, आपको यहाँ पे पोस्टर दिख रहा होगा। और जिस जिसको अपनी क्लास पसंद आती है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने करीबी दोस्तों को शेयर करके उनको भी इंफॉर्म कर दीजिएगा कि पूरा का पूरा हमारा domestic violence act पढ़ाया गया है इस क्लास के अंदर। चलो हम शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, हमारे जो प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन है, protection of women from domestic violence act 2005 ये अपना लागू करा गया था 26 अक्टूबर 2006 को, यानी कि एनफोर्समेंट डेट है 26 ऑफ अक्टूबर 2006 और एनेक्टमेंट डेट क्या है 13 सितंबर 2005। ये दो क्वेश्चन हमारे दिमाग में क्लियर हो जाते हैं प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब मुद्दे की बात ये आती है, सबसे पहले एक छोटा सा इंट्रोडक्शन कि जो ये protection of women from domestic violence act है ये लाया क्यों गया है। जब यहां पे महिलाओं के पास और भी तरह के अधिकार है, फॉर एग्जांपल अगर हस्बैंड जो है महिला के साथ में क्रुएल्टी कर रहा है तो हस्बैंड के पास, वाइफ के पास अपना डिवोर्स लेने का अधिकार है, पहली बात। और अगर हस्बैंड जो है या हस्बैंड के परिवार वाले महिला के ऊपर क्रुएल्टी करते हैं तो महिला क्या कर सकती है, जिसके ऊपर क्रुएल्टी हुई है, वाइफ क्या कर सकती है, अपना 498 ए ऑफ आईपीसी के अंदर एफआईआर दर्ज करा सकती है। जब ये सारी की सारी रेमेडीज अपनी अवेलेबल हैं तो फिर ये कानून लाया क्यों गया है। देखिए, अगर मान लेते हैं महिला के साथ में अपना डोमेस्टिक वायलेंस होता है, अब ये डोमेस्टिक वायलेंस क्या है, क्या मतलब है, इसके बारे में हम बात करेंगे। बट अभी मुद्दे की बात यह है कि अगर मान लेते हैं कि महिला के साथ में डोमेस्टिक वायलेंस हुआ है, अब डोमेस्टिक वायलेंस कितने तरह का हो सकता है, मेंटल हो सकता है, फिजिकल हो सकता है, वर्बल हो सकता है, सेक्सुअल हो सकता है, ठीक है, इमोशनल हो सकता है, इकोनॉमिकल हो सकता है। ये सारे के सारे हमारे डोमेस्टिक वायलेंस महिला के ऊपर हो सकते हैं। तो अगर महिला को लगता है कि यार मेरे को अपने पति से डिवोर्स नहीं चाहिए और मेरे को अपने पति को या पति के घरवाले को, आ, उनके जो घरवाले हैं उनको मेरे को जेल नहीं भेजना है, एफआईआर दर्ज उनके मेरे को ऊपर नहीं करानी है, तो और क्या रेमेडी अवेलेबल है? और रेमेडी अवेलेबल होती है इस कानून के अंदर। तो यहां पे महिला के पास अधिकार है कि अगर महिला के ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस होता है, कितने तरह का डोमेस्टिक वायलेंस हो सकता है, मैंने आपको बताया अभी कि मेंटल हो सकता है, फिजिकल हो सकता, हो सकता है, वर्बल हो सकता है, सेक्सुअल हो सकता है, इकोनॉमिकल हो सकता है, इमोशनल हो सकता है। तो ये सारे के सारे डोमेस्टिक वायलेंस होते हैं। और हालांकि ये चीज याद रख लेना, ठीक है, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आएगा कि डोमेस्टिक वायलेंस के अंदर कितने तरह के होते हैं और कितने इनमें से कौन से ऑप्शन है जो डोमेस्टिक वायलेंस की कैटेगरी में नहीं आता है। तो जो मैंने आपको बोला ना कि इमोशनल, इमोशनल, फिजिकल, मेंटल और सेक्सुअल, इकोनॉमिकल, इमोशनल, ये सारे के सारे हमारे डोमेस्टिक वायलेंस के अंदर इस कानून के तहत हमारे को डोमेस्टिक वायलेंस के तौर पे बताया हुआ है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। एक और हमारा एमसीक्यू को क्वेश्चन प्रिपेयर हो गया है, ठीक है। तो अगर महिला को अपने पति को जेल नहीं भेजना है या डिवोर्स भी नहीं चाहिए तो यहां पे इस कानून की मदद से महिला अपना रिलीफ मांग सकती है जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के आगे सेक्शन नंबर 12 के अंदर एप्लीकेशन फाइल करने के बाद में। अब वो कौन कौन सी रिलीफ मांग, मांगी जा सकती है? सबसे पहली बात, प्रोटेक्शन ऑर्डर अपना मांगा जा सकता है सेक्शन नंबर 18 के अंदर, रेसिडेंस ऑर्डर मांगा जा सकता है सेक्शन नंबर 19 के अंदर, मॉनेटरी रिलीफ मांगी जा सकती है सेक्शन नंबर 20 के अंदर, और कस्टडी ऑर्डर मांगा जा सकता है कि मेरे को कस्टडी ऑर्डर चाहिए मेरे फेवर में, तो सेक्शन नंबर 21 के अंदर। और इनके अलावा भी अगर मान लेते हैं जब महिला के ऊपर टॉर्चर करा गया है, डोमेस्टिक वायलेंस करा गया, तो दिमागी तौर पे महिला को टॉर्चर हुआ है, परेशानी हुई है, और इसकी वजह से मान लेते हैं महिला ने अपनी जॉब छोड़ दी कि मेरे पति ने या मेरे जो भी मेरा बॉयफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड में वर्ड इसलिए यूज कर रहा हूं क्योंकि आपको आगे मैं ये बताऊंगा कि डोमेस्टिक रिलेशनशिप कितने तरह के होते हैं, ये बात हमारे को सेक्शन नंबर टू, टू एफ के अंदर पता लगेगी। तो अगर मेरे बॉयफ्रेंड ने मेरे को इतना परेशान करा, इतना डोमेस्टिक वायलेंस मेरे ऊपर करा है, तो मैं अपनी जॉब छोड़ चुकी है और उसकी वजह से मेरे को अर्निंग्स नहीं हो पाई, मेरा घर, घर व्यापार मेरा नहीं चल पाया है, तो उसका खर्चा कौन देगा, ठीक है। और जो मेरा मेंटल टॉर्चर हुआ है तो उसका खर्चा कौन देगा। तो at the end compensation order भी डिमांड करी जा सकती है under section number 22 of DV act. ये बेसिक इंट्रोडक्शन वाली बात है, इसमें कई तरह के हमारे एमसीक्यू के क्वेश्चन बनते हैं, वो हमारे, हमारे को क्लैरिटी हो गई है। क्या एमसीक्यू का क्वेश्चन एक और बन सकता है कि प्रोटेक्शन ऑर्डर कौन से सेक्शन में डिफाइन करा हुआ है, सेक्शन नंबर 18 में, और रेसिडेंस ऑर्डर सेक्शन नंबर 19 में, मॉनेटरी रिलीफ सेक्शन नंबर 20 में, कस्टडी ऑर्डर सेक्शन नंबर 21 के अंदर, और अपना कंपनसेशन ऑर्डर सेक्शन नंबर 22 के अंदर। मजिस्ट्रेट के आगे अगर एप्लीकेशन लगाई जाती है तो सेक्शन नंबर 12 के अंदर, और कौन से मजिस्ट्रेट होंगे जिनके आगे एप्लीकेशन लगाई जाएगी, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास। ये बात आपको क्लियर हो जानी चाहिए। बहुत हद तक हमारे बेसिक इंट्रोडक्शन हमारा क्लियर हो गया है। अब आ जाते हैं थोड़ी सी मुद्दे की बात के ऊपर। अब यहां पे मुद्दे वाली बात यह है कि अगर कोई भी महिला को अपना आ, सबसे पहले मैं आपको सेक्शन नंबर वन हमारे को बात करता है कि पूरे इंडिया के ऊपर यह लागू होता है। अब डेफिनेशन क्लॉज बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पे हमेशा याद रखिएगा कि ये कानून किसके लिए, केवल और केवल महिला के लिए है। तो protection of women from domestic violence, तो वुमेन वर्ड आ गया, तो यहां पे हमेशा और हमेशा कंप्लेंट दर्ज कराने के लिए कौन जा पाएगी, केवल और केवल महिला यहां पे कंप्लेंट दर्ज कराएगी। तो मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूं, हाँ, तो यहाँ पे एग्रीव्ड पर्सन हमेशा कौन होगी, हमेशा और हमेशा महिला। कि महिला के पास अपना अधिकार है कि अगर उसके ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस होता है तो महिला जाए मजिस्ट्रेट को जाके एप्लीकेशन फाइल करे, जज साहब मेरे ऊपर ये अपराध, मेरे ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस हुआ है, तो मैं आपके सामने या तो प्रोटेक्शन ऑर्डर, या तो रेसिडेंस ऑर्डर, या मॉनेटरी रिलीफ, या मैं कस्टडी ऑर्डर, या कंपनसेशन ऑर्डर, या इनमें से सारे आपके पास एप्लीकेशन मूव करके रिलीफ मांगना चाहती हूं। बात खत्म हो जाती है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन एक और आता है कि मान लेते हैं कि जो महिला है वो पर्दा नशी है या महिला बेड रेस्ट पे है, महिला जा नहीं सकती है मजिस्ट्रेट के पास एप्लीकेशन फाइल करने के लिए, तो क्या एनी अदर पर्सन, क्या कोई अन्य व्यक्ति भी महिला के बिहाफ पे कंप्लेंट दर्ज करा सकता है? आंसर इज यस. ये बात कहां लिखी है, सेक्शन 4 में लिखी है। अभी दोबारा हम इसको रिकैप्चुलेट करेंगे, ठीक है। ये बात हमारे को समझ में आ जाती है कि एग्री पर्सन हमेशा कौन होगी, महिला। याद रखना एक मेरी बात को। अब इसके अंदर बात आ जाती है डोमेस्टिक रिलेशनशिप। ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है।
ठीक है, देखो एक महिला है, ठीक है, एक महिला है, तो महिला के ऊपर अपना डोमेस्टिक वायलेंस हुआ है, डोमेस्टिक वायलेंस हुआ है, तो किसने करा है डोमेस्टिक वायलेंस, ये भी तो हमें पता होना चाहिए। ऐसा थोड़ी ना कि कोई अनजान व्यक्ति आया और महिला को टॉर्चर करके अपना चलता बना और फिर महिला भागी भागी गई सेक्शन नंबर बारह के अंदर एप्लीकेशन मूव कर दी जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के आगे कि देखो जैसा एक डब्ल्यू एक एक ए नाम का व्यक्ति है, इसने मेरे ऊपर जो है डोमेस्टिक वायलेंस करा है। तो कोर्ट सबसे पहले यही क्वेश्चन पूछेगा कि महिला आपके ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस हुआ है, ठीक है, लेकिन आपकी जो केस है, आपका जो केस है वो डोमेस्टिक वायलेंस के अंदर आएगा या नहीं आएगा, ये एक बात के ऊपर डिपेंड करता है क्या कि क्या आपका उस ए नाम के व्यक्ति के साथ डोमेस्टिक रिलेशनशिप है भी या नहीं भी है। अगर महिला आपके साथ, आपका जो है ए नाम के व्यक्ति के साथ में डोमेस्टिक रिलेशनशिप नहीं है तो सॉरी, आपको हम रिलीफ ग्रांट नहीं करेंगे। तो आपके ऊपर डीवाई एक्ट की जो रिलीफ है जो आप मांगने आए हो वो आपको नहीं मिलेगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले महिला की यहां पे जिम्मेदारी है कि मैं जिसके ऊपर दावा अपना दर्ज करने के लिए आई हूं, मैं जो है जिसके ऊपर केस दर्ज करने के लिए आई हूं, उसके साथ में मेरा क्या है, डोमेस्टिक रिलेशनशिप है। अब डोमेस्टिक रिलेशनशिप हमारे को डिफाइन क्या करा हुआ है एज पर सेक्शन टू एफ। तो पांच तरह के डोमेस्टिक रिलेशनशिप हो सकते हैं। पांच में से अगर कोई भी एक भी आपका डोमेस्टिक रिलेशनशिप है ना, बढ़िया है, ठीक है। तो पहला कौन सा हो सकता है? पहले हमारा डोमेस्टिक रिलेशनशिप हो सकता है, मैं बोल सकता हूं कंसैंग्विटी का। कंसैंग्विटी का मतलब क्या होता है? ब्लड रिलेशन। माता, एक पिता ने अपनी बेटी को, बेटी के साथ में डोमेस्टिक वायलेंस करा है, तो क्या वो बेटी अपने पिता, पिता के ऊपर दावा डाल, दावा डाल सकती है? बिल्कुल डाल सकती है। कंसैंग्विटी का रिलेशनशिप है। और एक मैरिज, एक पति पत्नी का, एक पति ने अपनी पत्नी के ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस किया है, तो क्या यहां पे पत्नी जो अपने पति के ऊपर दावा, दावा डाल सकती है सेक्शन नंबर बारह के अंदर? बिल्कुल डाल सकती है, कोई यहां पे इश्यू वाली बात नहीं है। सेक्शन बारह की एप्लीकेशन मजिस्ट्रेट के आगे पेश करनी पड़ेगी। तीसरा रिलेशनशिप होता है हमारा relationship in the nature of marriage, relationship in the nature of marriage. यहां पे आप लोगों को कंफ्यूजन आएगी, ठीक है, इसके बारे में भी बात करूंगा। तो तीसरा हमारा कौन सा डोमेस्टिक रिलेशनशिप होता है? Relationship in the nature of marriage, ये बात हमारे को क्लियर हो जाती है। चौथा हमारा होता है एडॉप्शन वाला, कि अगर किसी ने, पिता ने अगर मान लेते हैं एक लड़की को एडॉप्ट करा है, ठीक है, तो वो अगर उसके साथ में डोमेस्टिक वायलेंस किया जाता है तो क्या वो जो बच्ची है वो अपने एडॉप्टेड फादर के ऊपर दावा डाल सकती है? बिल्कुल डाल सकती है। अब आ जाती है बात जो family members living together in a joint family, तो यानी कि एक भरा पूरा, एक भरा परिवार है, जॉइंट फैमिली है, सब यहाँ पे चाचा, ताऊ जी, ताई जी, आपके चाची, सब एक साथ रहते हैं एक ही घर के अंदर। तो उसके अंदर अगर कोई भी व्यक्ति एक महिला के ऊपर अपना क्या करता है, डोमेस्टिक वायलेंस करता है, तो क्या महिला अपने जॉइंट फैमिली के किसी भी फैमिली मेंबर के ऊपर दावा डाल सकती है? बिल्कुल डाल सकती है, ठीक है, बिल्कुल डाल सकती है। एक बात हमारे को एक क्लियर होती है। अब ये relationship with the nature of marriage के ऊपर आप हमेशा याद रखिएगा, ये, ये वो वाले रिलेशनशिप होते हैं जो लिव इन रिलेशनशिप होते हैं, यानी कि एक तरह से उनकी शादी नहीं हुई है लेकिन वो आपस में रह रहे हैं ऐसा पति पत्नी के रूप में, लेकिन लीगली तौर पे उनकी शादी नहीं हुई है, लेकिन वो रहते कैसे हैं, पति पत्नी की तरह रहते हैं। ऐसा रिलेशनशिप जो शादी की तरह है बट शादी नहीं हुई है। तो ऐसे रिश्ते और कौन से हो सकते हैं भाई? एक ऐसे रिश्ते हमारे वही हो सकते हैं अपना लिव इन रिलेशनशिप वाले। लेकिन यहां पे दो केस लॉज हमेशा याद रखिएगा, एग्जाम के अंदर ही पूछे जा सकते हैं। एक तो केस लॉ है हमारा इंदिरा शर्मा, एक केस है हमारा Indira Sharma versus V K V Sharma, ये है हमारा केस का आ, 2018 है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, 2018 सुप्रीम कोर्ट। इस केस में बोला था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कि देखो भाई साहब, सारे के सारे लिव इन रिलेशनशिप हम आंखों पे पट्टी बांधकर relationship with the nature of marriage की तरह नहीं मानेंगे। सारे के सारे रिश्ते हमारे जो लिव इन रिलेशनशिप वाले होते हैं उनको हम relationship with the nature of marriage की तरह नहीं मानेंगे, याद रखना। तो कौन से रिश्ते होंगे, ऐसे कौन से लिव इन रिलेशनशिप वाले रिश्ते होंगे जिनको हम relationship with the nature of marriage की तरह ट्रीट करेंगे? इस सवाल का जवाब भी हमारे को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक और केस के अंदर दिया था। उस केस का नाम है D Veluswamy versus D Pachaiammal 2011 supreme court. तो Indira Sharma versus VKV Sharma supreme court of India के केस में एक बात ये ये रेज करी गई कि क्या सारे के सारे रिलेशनशिप को, लिव इन रिलेशनशिप को हम क्या अपना ये relationship with the nature of marriage के द्वारा मानेंगे? सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया नहीं, जो रिश्ते डी वेलुस्वामी वर्सेस डी पच्चाई एमएल के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने बता रखे हैं, केवल वही रिश्ते हमारे लिव इन रिलेशनशिप के अंदर मानते हुए relationship with the nature of marriage के द्वारा मानेंगे। तो कौन कौन से रिश्ते आप लिखना चाहो अपनी कॉपीज में लिख भी सकते हो। पहला पॉइंट यहां पे बता रखा है कि एक लड़का और लड़की अपना आपस में साथ रहते हैं एक ही छत के नीचे, और सारी दुनिया वालों को, पड़ोसियों को, सभी दुनिया वालों को ये बात पता है कि भाई ये दोनों की आपस में शादी तो नहीं हुई है, लेकिन पति पत्नी की तरह रहते हैं। तो अगर दो कपल्स दुनिया वालों की नजर में एज अ पति पत्नी के रूप में रहते हैं तो वो हमारा एक माना जाएगा कि हाँ भाई इनका रिश्ता क्या है, relationship with the nature of marriage. दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन यहां पे बता रखी है कि वो दोनों आपस में जो कपल्स रहते हैं ना, वो कंपिटेंट होने चाहिए आपस में एक दूसरे के साथ में शादी रचाने के लिए, आपस में एक दूसरे के साथ शादी रचाने के लिए, ठीक है। तभी इनका लिव इन रिलेशनशिप तो है, लेकिन relationship with the nature of marriage तभी माना जाएगा अगर वो दुनिया वालों के आगे ऐसा पति पत्नी की तरह रहते हैं। दूसरा, लीगली तौर पे वो आपस में अपना पति पत्नी की तरह अपनी शादी रचा सकते हैं। अब एक बात बताओ कि एक अपना हस्बैंड है, ठीक है, और उसकी अपनी एक वाइफ है, दोनों के आपस में नहीं बनती है। हस्बैंड जो है ना, एक अपनी एक दूसरी महिला के साथ रहने लग गया, एक दूसरी महिला के साथ रहने लग गया लिव इन रिलेशनशिप में, ठीक है। अब एक बात बताओ, अब ये हस्बैंड और ये एक दूसरी महिला दोनों आपस में लिव इन रिलेशनशिप में रहते हैं, तो अब एक क्वेश्चन यहां पे आता है, क्या ये लिव इन रिलेशनशिप है? बिल्कुल हो सकता है। अब ये दोनों आपस में शादी रचा सकते हैं लीगली तौर पे? नहीं रचा सकते। क्यों? क्योंकि ये जो पति है ऑलरेडी शादीशुदा है। अब अगर ये दूसरी शादी रचाएगा तो दूसरी शादी क्या मानी जाएगी? वॉइड मानी जाएगी। तो क्या ये दूस, ये जो हस्बैंड है और ये जो महिला है, स्ट्रेंज, बिना शादीशुदा अपना रह रहे हैं, तो क्या लिव इन रिलेशनशिप का है? बिल्कुल है। लेकिन क्या ये relationship the nature of marriage है? नहीं है। तो क्या ये आपस में शादी रचा सकते हैं अपनी? नहीं रचा सकते। बाई के यहाँ पे बाइगेमी का चार्ज लग जाएगा वरना हस्बैंड के ऊपर, ठीक है। और अगर मान लेते हैं हस्बैंड जो है इस महिला के साथ डोमेस्टिक वायलेंस करता है, तो क्या ये महिला डीवाई एक्ट के अंदर अपना मेंटेन ये जो भी रिलीफ मैंने आपको बताई थी 18 में अपना प्रोटेक्शन ऑर्डर की, 19 में रेसिडेंस ऑर्डर की, 20 में मॉनेटरी रिलीफ, 21 में कस्टडी ऑर्डर, 22 में कंपनसेशन ऑर्डर, क्या यहाँ पे ये वाली महिला सेक्शन नंबर 12 में जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के पास में एप्लीकेशन डालने के बाद में तो क्या अपना रिलीफ क्लेम कर सकती है? नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि आपस में शादी लीगली तौर पे शादी तो रचा ही नहीं सकते। तो सॉरी महिला आप ये वाली नहीं कर सकते, ये वाली महिला कर सकती है अगर पति ने अपनी वाइफ के साथ में डोमेस्टिक वायलेंस करा, बिल्कुल कर सकती है। क्यों? क्योंकि हमने क्या कहा, इनका रिश्ता क्या है, ऐसा मैरिज। अब इनका महिला और हस्बैंड के बीच में कौन सा रिश्ता है? शादीशुदा वाला रिश्ता है। तो शादीशुदा वाले रिश्ते अपना डोमेस्टिक रिलेशनशिप में आएंगे, बिल्कुल आएंगे। सेक्शन टू एफ में आएंगे, बिल्कुल आएंगे, ठीक है। और तीसरी कंडीशन यहाँ पे डी वेलुस्वामी के अंदर एक और बताई थी, भाई दोनों आपस में साथ रह रहे हैं ना, अपनी फ्री कंसेंट के साथ में रह रहे हैं, ठीक है, कोई जबरदस्ती नहीं है, वॉलेंट्री तरीके से रह रहे हैं, ठीक है, कोई जबरदस्ती नहीं है, गन पे बंदूक रख के नहीं रखे, मेरे साथ ही रहो, ठीक है। तो अगर ऐसी बात है तो सॉरी, तब आपका domestic relationship live in relationship तो है, लेकिन relationship with the nature of marriage नहीं है। अब बताओ ये पॉइंट, ये पॉइंट क्लियर हो गया, तो it is very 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 important. तो इंदिरा शर्मा वर्सेस वीकेपी शर्मा एक केस हो गया कि सारे के सारे लिव इन रिलेशन आंखों पे पट्टी बांध के हम इनको relationship with the nature of marriage की तरह नहीं मानेंगे। दूसरा कौन कौन सा को मानेंगे? D Veluswamy versus D Pachaiammal 2011 supreme court कि ऐसे रिश्ते जो दुनिया वालों की नजर में शादीशुदा के तौर पर रह रहे हो, लीगली तौर पर शादी रचा सकते हो। तीसरी बात, दोनों फ्री कंसेंट से रह रहे हो, वॉलंटरी तरीके से रह रहे हो। चलो एक कदम हम और आगे बढ़ते हैं। अब हमारे को मुद्दे की बात समझ में आ गई है। तो जिनका डोमेस्टिक रिलेशनशिप होगा आपस में, तो पत्नी या महिला आपस में क्या दावा डाल सकती है उसी इंसान के ऊपर जिसके साथ वो डोमेस्टिक रिलेशनशिप अपना बना के रखा हुआ है। पांच तरह के डोमेस्टिक रिलेशनशिप है, या तो पहला कंसैंग्विटी का, दूसरा एडॉप्शन का, तीसरा शादी का, चौथा अपना आ, ये relation with the nature of marriage का, पांचवा ज्वाइंट फैमिली का। खत्म बात। चलिए अब हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पे आ जाते हैं डोमेस्टिक वायलेंस। डोमेस्टिक वायलेंस ये याद रखना, ये भी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है भाई। आप, आप जो कानून पढ़ रहे हो, ठीक है, उस कानून के अंदर डोमेस्टिक वायलेंस का आप कानून पढ़ रहे हो और आपको यही नहीं पता कि एक्चुअल में डोमेस्टिक वायलेंस डिफाइन कहां है, सॉरी। तो इसलिए एग्जामिनर आपको ये परेशान करने के लिए ये वाली डेफिनेशन पूछ सकता है कि एक्चुअल में डोमेस्टिक वायलेंस हमारे को डिफाइन कहां करा हुआ है, सेक्शन नंबर टू जी में। लेकिन हम टू जी पढ़ते हैं, टू जी में कुछ लिखा हुआ ही नहीं है। उन्होंने बोला हमें नहीं पता, जाओ भैया सेक्शन नंबर थ्री में जाके पढ़ो। अब सेक्शन नंबर थ्री में क्या होता है, डोमेस्टिक वायलेंस क्या कौन कौन से तरह का हो सकता है, फिजिकल हो सकता है, मेंटल हो सकता है, इमोशनल हो सकता है, और अपना आ, ये इकोनॉमिकल हो सकता है, वर्बल हो सकता है, सेक्सुअल अब्यूज हो सकता है। तो ये सारे के सारे हमारे कौन से होते हैं, डोमेस्टिक वायलेंस होते हैं। ये पॉइंट भी हमारे दिमाग में क्लियर हो जाता है। अब एक और बात समझ लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे डाउरी की भी डेफिनेशन बोल रखी है, यहाँ पे भी याद रखिएगा कि सेक्शन नंबर टू जी में डाउरी को भी बता रखा है कि जो section number two of dowry prohibition act 1961 में बता रखा है ना, तो वही डेफिनेशन हम कॉपी पेस्ट करके अपना डीवाई एक्ट के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। ये भी बात हमारे को समझ में आ जाती है। और मैजिस्ट्रेट यहाँ पे जो जहां जहां पे मैजिस्ट्रेट वर्ड यूज होगा तो वहां पे मैजिस्ट्रेट का मतलब क्या होता है, judicial magistrate of first class. तो इतनी देर से मैं आपको कह रहा हूं सेक्शन नंबर बारह में एप्लीकेशन लगती है जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के आगे, ठीक है। क्लियर हो गई मेरी बात? चलिए अब यहां पे हमारे को ये डेफिनेशंस अभी आगे हम धीरे धीरे पढ़ते रहेंगे। अब दूसरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन आती है, सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन आती है शेयर्ड हाउस होल्ड की, सेक्शन नंबर टू एस। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो आपकी डोमेस्टिक वायलेंस की सेक्शन टू जी, एक डोमेस्टिक रिलेशनशिप की सेक्शन नंबर टू एफ, एक आता है shared household section number two S. S मतलब शेयर्ड हाउस होल्ड, शेयर्ड हाउस होल्ड की स्पेलिंग भी एस से चालू होती है, तो टू एस, ये बात को याद रखिएगा। शेयर्ड हाउस होल्ड का मतलब क्या बता रखा है, देखो इसका सिंपल मतलब ये है कि देखो एक महिला है, मैं थोड़ा सा नीचे चला जाता हूं, एक ये महिला है, इसके ऊपर क्या हुआ है, डोमेस्टिक वायलेंस का अपराध करा है, और कौन करेगा, एक ऐसा व्यक्ति जिसके साथ में ये डोमेस्टिक रिलेशनशिप में रही होगी, ठीक है, एक ऐसा व्यक्ति जिसके साथ ये डोमेस्टिक रिलेशनशिप में रही होगी। अब क्वेश्चन ये आता है कहां पे रही होगी, कहां पे रही होगी, कौन से, कहां पे रही होगी, शेयर्ड हाउस होल्ड के अंदर रही होगी। अब शेयर्ड हाउस होल्ड का मतलब क्या है, देखो शेयर्ड हाउस होल्ड का बस तीन आपको चीजें जाननी है, पूरे डेफिनेशन आपको समझ में आ जाएगी। पहली बात, इसका पति होगा या इसका बॉयफ्रेंड होगा, ठीक है, या इसका कोई भी फैमिली मेंबर होगा, ठीक है, या तो कोई भी फैमिली मेंबर होगा, ठीक है, ये तीन लोगों की, आ, कोई भी फैमिली मेंबर होगा, ये तीन तरह के लोग ही होंगे जो महिला के ऊपर अपना डोमेस्टिक वायलेंस करेंगे। तो ये जो अपने लोग हैं, यानी कि मैं पति पत्नी का एग्जांपल दे देता हूं ताकि आपको इजीली समझ में आएगा। तो ये हस्बैंड हो गया, ये अपनी वाइफ हो गई, या एक बॉयफ्रेंड का भी एग्जांपल दे देता हूं, ठीक है। तो ये अपना एक ही छत के नीचे अपने रहे होने चाहिए, ये अपना एक ही छत के नीचे रहे होने चाहिए। तो ये छत जो इनका ये घर है, तो ये घर क्या माना जाएगा, अपना शेयर्ड हाउस होल्ड माना जाएगा कि एक ही छत के नीचे आपस में इनका डोमेस्टिक रिलेशनशिप रहा है, और उस छत के नीचे या तो हस्बैंड ने या फैमिली मेंबर ने या बॉयफ्रेंड ने जो लिव इन रिलेशनशिप में रहे हैं, relationship with nature of marriage की तरह रहे हैं, ठीक है, इसके साथ महिला के साथ क्या करा है, डोमेस्टिक रिलेशन, डोमेस्टिक वायलेंस का अपराध करा है, ठीक है जी। बस ये होता है हमारा शेयर्ड हाउस होल्ड। पर शेयर्ड हाउस होल्ड इजी नहीं है। मैंने क्या बोला था, तीन तरह के आपको सिचुएशन समझनी है शेयर्ड हाउस होल्ड में, ठीक है। देखो अब मान लेते हैं बॉयफ्रेंड का हम एग्जांपल ले लेते हैं, और ये गर्ल हो गई, ठीक है, दोनों अपना लिव इन रिलेशनशिप में थे, ये अपना लिव इन रिलेशनशिप में एक अपना घर किराए पे लेके रह रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे किराए पे हो या लड़के का घर हो या दोनों ने पैसे मिला के घर खरीदा हो, ठीक है, या लड़की ने घर किराए पे लिया हो या लड़के ने घर किराए पे लिया हो, या लड़का घर का मालिक हो या लड़की घर की मालिक हो, या दोनों ने पैसे मिला के घर खरीदा हो, या दोनों ही मालिक नहीं है, ये अपना लड़के की ज्वाइंट फैमिली का अपना घर हो, जब घर का बंटवारा होगा तो एक हिस्सा लड़के का भी होगा, ठीक है। तो ये सारी सिचुएशन में हमारा क्या माना जाता है, शेयर्ड हाउस होल्ड। तो मैं दोबारा बोलता हूं तीन सिचुएशन। पहली सिचुएशन ये है कि ये जो घर है, मालिक आधा मालिक लड़का है, आधी मालिक लड़की है, आधी मालकिन लड़की है, तो ये क्या माना जाएगा अपना उस घर, जो जिस घर में ये रहते हैं वो घर क्या माना जाएगा, शेयर्ड हाउस होल्ड। इतनी बात क्लियर हो गई, ये घर क्या माना जाएगा, शेयर्ड हाउस होल्ड। दूसरा यहां पे सिचुएशन, दूसरी सिचुएशन क्या हो गई, दूसरी सिचुएशन ये हो गई कि ये जो घर है, ठीक है, ये जो घर है दोनों में से किसी एक व्यक्ति के पास ओनरशिप है, या तो लड़के ने पूरा घर खरीद रखा हो या लड़की ने पूरा का पूरा घर खरीद रखा हो, तब भी ये क्या माना जाएगा, घर शेयर्ड हाउस होल्ड। तीसरी सिचुएशन ये मानी जाती है कि अगर मान लेते हैं, अगर ये मान लेते हैं कि ना तो इस घर का माल, मालिक लड़का है पूरा का पूरा, ना ही इस घर की मालकिन लड़की है, ये जो घर है ये कि ज्वाइंट फैमिली का घर है, तो जब ये ज्वाइंट फैमिली का बंटवारा होगा तो या तो लड़के को इस घर में से हिस्सा मिलेगा ही मिलेगा, या तो लड़की को इस घर में से हिस्सा मिलेगा ही मिलेगा, तब ये माना क्या जाएगा, शेयर्ड हाउस होल्ड। तो या तो दोनों मालिक, या दोनों में से एक मालिक, या किसी ने भी एक ने किराए पे ले रखा हो, या किसी दोनों ने मिलकर किराए पे ले रखा हो, ठीक है, या फिर अपना कोई भी मालिक नहीं है, कोई भी मालिक नहीं है, दोनों ने घर अपना ज्वाइंट फैमिली का घर है, जब बंटवारा होगा तो उनमें से ये अधिकार रखते हैं उस घर के अंदर जब बंटवारा हो रहा होगा, पार्टीशन हो रहा होगा, अपना शेयर रखने के लिए। ये भी बात हमारे को क्लियर हो जाती है बहुत सिंपल शब्दों में। बताओ किसी को डाउट है यहाँ पे? कमेंट बॉक्स आपके ऊपर ओपन है, तो मुझे एक बारी ना कमेंट बॉक्स के अंदर आप लोग बताते रहिएगा, जब जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे ना तो मुझे एक बारी बताते रहिएगा, थोड़ा सा मन में एक्नॉलेजमेंट भी मेरे को देते रहना कि हाँ सर हमारे को यहाँ तक समझ में आ रहा है, ठीक है। चलिए सिंपल सी बात है, यही बात हमारे को इसके अंदर बता रखी है। अब याद रखना, हमेशा पेयरिंग याद रखना, सेक्शन नंबर टू एस हमें किसके साथ पढ़ना होता है, सेक्शन नंबर 17 के साथ। टू एस हमारे को बताता है एक्चुअल में शेयर्ड हाउस होल्ड का मतलब, और सेक्शन नंबर 17 आपको अधिकार देता है राइट टू रिजाइड, ठीक है, राइट टू रिजाइड यानी कि जब सेक्शन नंबर 12 की एप्लीकेशन डाली जाती है ना, तो महिला के पास एक और अधिकार है सेक्शन नंबर 17 में कि वो क्या कर सकती है कि देखो जज साहब, मेरे पति ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया है, और ऐसे घर से बाहर निकाल दिया है, वो घर शेयर्ड हाउस होल्ड था। शेयर्ड हाउस होल्ड क्यों था? वो घर का मालिक लड़का है, या मैं मालकिन हूं, या हम दोनों ने मिलकर घर खरीदा है, या हम दोनों ने मिलकर किराए पे लिया है, या उसने किराए पे लिया है, या मैंने किराए पे लिया है, या हम दोनों मालिक नहीं है लेकिन वो ज्वाइंट फैमिली का घर है, उसमें लड़के पति के पास अपना शेयर है, तो वो उस घर के अंदर मैं रहती हूं और मेरे साथ डोमेस्टिक वायलेंस उस घर के अंदर हुआ है और मेरा पति है तो मेरा डोमेस्टिक रिलेशनशिप भी है, तो वो घर के अंदर आप जैसा मेरे को अधिकार दीजिए कि मैं उस घर के अंदर अपना रहने का हक रखूं, राइट टू रिजाइड रखूं। ऐसे कैसे हो सकता है कि पति जो है मेरे को घर से बाहर निकाल दे? नहीं हो सकता जैसा। तो मेरे पास अधिकार सेक्शन नंबर 17 में कानून के अंदर दिया हुआ है राइट टू रिजाइड का, तो आप मेरे राइट को, रिजाइड को रिस्टोर करिए। तो सेक्शन नंबर 17 की एप्लीकेशन लगाई जाती है। इसीलिए सेक्शन ये शेयर्ड हाउस होल्ड का जो हमारा डेफिनेशन है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर हो गई मेरी बात? ठीक है, किसी को भी कोई परेशानी हो तो एक बार चैट बॉक्स के अंदर मुझे बताते रहिएगा, ठीक है जी। चलिए अब एक और बात समझते हैं हम, थोड़ा सा हम कहानी को और आगे बढ़ाते हैं, ठीक है।
एक ना सेक्शन नंबर टू क्यू हो जाए, हाँ टू क्यू बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी डेफिनेशन, इस पे भी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, इस पे भी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। अब यहां पे हमने पढ़ लिया जिसके ऊपर अपराध हुआ वो महिला होनी चाहिए, और यहां पे जो है महिला या तो खुद कोर्ट में जाए एप्लीकेशन लगाने, या उसके ब्याह पे कोई और भी जा सकता है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब भैया डोमेस्टिक जो वायलेंस है वो करा किसने है, हम करा किसने है? तो क्वेश्चन ये आता है कि क्या हमेशा और हमेशा आदमी होगा जो डोमेस्टिक वायलेंस करेगा, पति होगा, बॉयफ्रेंड होगा या पिता होगा, ठीक है, क्या वही लोग होंगे, मतलब मेल मेंबर्स ही होंगे केवल? इसके आंसर हमारे को टू क्यू के अंदर बता रखा है कि रिस्पोंडेंट कौन होगा। रिस्पोंडेंट यहां पे लिखा हुआ है एनी एडल्ट मेल मेंबर, यानी यार हमारे को तो ये हम सेक्शन नंबर टू क्यू कह रहा है कि रिस्पोंडेंट हमेशा और हमेशा एडल्ट मेल मेंबर रहेगा। लेकिन अभी मैंने आपको एक एग्जांपल बताया था कि हमने जब पढ़ा था डोमेस्टिक रिलेशनशिप में सेक्शन नंबर टू एफ के अंदर कि वहां पे एक ज्वाइंट फैमिली का भी एक पॉइंट दे रखा है कि एक भरा पूरा परिवार रहता है, तो भरा पूरा परिवार में यह पॉसिबल है कि केवल आदमी लोगों ने ही अपना एक महिला के ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस किया हो। हो सकता हो सास परेशान कर रही हो, चाची परेशान कर रही हो, नंद परेशान कर रही हो, पॉसिबल है नहीं है बताओ? बिल्कुल पॉसिबल है कि एक सास जो है अपनी बहू को टॉर्चर करती हो, मतलब डोमेस्टिक वायलेंस करती हो, तो क्या यह पॉसिबल है? तो क्या यह क्वेश्चन यहां पे क्वेश्चन राइज होता है कि क्या एक बहू अपनी सास के ऊपर या फिर जो भी एडल्ट फीमेल मेंबर्स हैं उनके ऊपर दावा डाल सकती है डोमेस्टिक वायलेंस का? यह क्वेश्चन आता है कि आदमी ने कुछ नहीं करा, उसके पति ने कुछ नहीं करा, उसके जो भी और एडल्ट मेल मेंबर हैं, रिलेटिव्स ऑफ द हस्बैंड, उन्होंने कुछ नहीं करा, तो क्या महिला, एक महिला दूसरी महिला के ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस का दावा डाल सकती है? आंसर इज यस। अब आप सोच रहे होंगे सर बट आप तो गलत हो, सर आप हमें गलत पढ़ा रहे हो। नहीं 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 नहीं, मैं गलत नहीं पढ़ाता कभी भी। यहां पे लिखा है एनी एडल्ट मेल पर्सन, ये तो ठीक है, बट सुप्रीम कोर्ट का केस आया था दो हजार बीस के अंदर, केस का नाम है हीरा लाल हरसोरा, लिख लो आप अपनी कॉपीज में, हीरा लाल पी हरसोरा वर्सेस, वर्सेस क्या है इसका, हाँ कुसुम नरोत्तम दास, मैं यहां लिख देता हूं नरोत्तम दास वर्सेस कुसुम नरोत्तम दास, ठीक है, और इसका नाम ही हरसोरा ही है। ये हमारा 2020 सुप्रीम कोर्ट। इस केस में ना ये वाले सेक्शन नंबर टू क्यू को चैलेंज करा गया था। क्या चैलेंज करा गया था? देखो जज साहब, यहाँ पे तो डोमेस्टिक वायलेंस तो एडल्ट फीमेल मेंबर्स भी तो कर सकती है, जॉइंट फैमिली है तो बहू भी तो कर, बहू को परेशान सास भी तो कर सकती है, और भी बहुत सारी फीमेल्स हैं जो परेशान कर सकती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा हाँ यार ये तो बिल्कुल सही बात है। तो जज साहब देखो यहाँ पे एडल्ट मेल मेंबर कराया, ये तो डिस्क्रिमिनेशन है आर्टिकल नंबर फोर्टीन का ऑफ आवर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा हाँ यार ये तो बिल्कुल सही बात है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा क्या इस केस के अंदर तो ये एडल्ट मेल मेंबर है, इसको काट दो, ये डिलीट करा जाता है।
तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा इस शब्द को काट दिया जाए, ठीक है, डिलीट कर दिया जाए। तो इसीलिए इससे हमारे को क्लैरिटी क्या मिली इस केस के आने के बाद से कि जो रिस्पोंडेंट है वो मेल पर्सन भी हो सकता है, जो रिस्पोंडेंट है वो फीमेल पर्सन भी हो सकती है। एम आई क्लियर? दूसरी बात, इसके प्रोवाइजो में भी यह बात लिखी हुई है, आप इसके प्रोवाइजो में पढ़ोगे ना सेक्शन नंबर टू क्यू को, तो प्रोवाइजो में लिखा है कि जो एग्रीव्ड वाइफ है जिसके ऊपर पीड़ा हुई है या कोई फीमेल है living in a relationship in the nature of marriage, ठीक है, may file a complaint against the relatives, the relative of the husband और मेल पार्टनर, ठीक है। तो यहां पे रिलेटिव ऑफ द हस्बैंड कौन होते हैं भाई? सास हो गई, नंद हो गई, चाची हो गई, ताई हो गई, और भी बहुत सारे होते हैं, ठीक है। तो इस बात को भी ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखो प्रोवाइजो में भी ये बात लिखी हुई है कि जो डोमेस्टिक वायलेंस की जो ये केस है ये किसी एक महिला दूसरी महिला के ऊपर भी दर्ज करा सकती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस केस में जो ये एडल्ट मेल मेंबर शब्द लिखा हुआ है टू क्यू के अंदर, ये डिस्क्रिमिनेशन आर्टिकल नंबर 14 का राइट टू इक्वालिटी का, तो इसके इसको डिलीट करा जाए। तो ये केस का नाम मैंने आपको बता दिया, Hiralal P Harsora versus Kusum Narottam Das Harsora, 2020 supreme court. Am I clear? कोई दिक्कत कोई परेशानी आई होप नहीं होनी चाहिए, ठीक है जी। चलिए बाकी अब डेफिनेशन ये सारी पढ़ ली है। मैंने आपको क्या बताया था कि अब आ जाओ सेक्शन नंबर 3। सेक्शन नंबर 3 किसके साथ पढ़ना पड़ता है? टू जी के साथ में, two G, two G, two G, ठीक है। टू जी में कहा था कि डोमेस्टिक वायलेंस की डेफिनेशन हमें नहीं पता, जाओ सेक्शन 3 में। हम आ गए सेक्शन 3 में, पढ़ लेते हैं थोड़ा सा क्या है। देखो भाई सेक्शन 3 के अंदर में क्या बता रखा है कि डोमेस्टिक वायलेंस कितने तरह का होता था, मैंने आपको बताया था ना, फिजिकल वाला हो सकता है, देखो फिजिकल तरह हो सकता है, सेक्सुअल वाला, वर्बल वाला, इकोनॉमिक वाला, ठीक है, मेंटल वाला, क्रुएल्टी, ये मेंटल वाला हो सकता है, ठीक है, इमोशनल वाला हो सकता है, इकोनॉमिक वाला हो सकता है। ये सारे के सारे हमारे कौन कौन से हैं कि जिसमें महिला को जान का खतरा हो, महिला को परेशानी हो रही हो, रहने, रहने में दम घुट रहा हो, तो ये सारे के सारे मारपीट करी गई हो, या फिर बोल बोल के टॉर्चर करा गया हो, या सास जो है बोल बोल के टॉर्चर कर रही हो, ठीक है, कि तुम्हारे घर वालों ने हमारे को दहेज नहीं दिया, तुम्हारे घर वालों ने हमारे को ये नहीं दिया, ठीक है। दहेज मैं वर्ड यूज इसलिए कर रहा हूं क्योंकि सेक्शन नंबर टू जी में हमने डाउरी वर्ड भी पढ़ा था कि अगर टॉर्चर करा जाता है डाउरी के तौर, तौर पे भी, तो वो भी डोमेस्टिक वायलेंस के अंदर आएगा, ठीक है, वो केस भी हमारा डोमेस्टिक वायलेंस के अंदर आएगा, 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 ठीक है। या फिर, अ, तुम जो है बच्चा नहीं कर पा रही हो, ये भी बहुत सारे इश्यूज हमारे को देखने को मिलते हैं कोर्ट के अंदर जब हम जाएंगे, तो ऐसे टॉर्चर, मेंटल टॉर्चर होते हैं ये। तो मेंटल टॉर्चर मतलब, अ, डोमेस्टिक वायलेंस है, डोमेस्टिक वायलेंस है, इसका मतलब महि-, अ, जो महिला है उसके पास अधिकार आ जाएगा सेक्शन नंबर 12 में जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के आगे एप्लीकेशन मूव करने का और रिलीफ। कौन सा रिलीफ मांग सकती है? पहला सेक्शन 17 भी अब, अब जुड़ चुका है राइट टू रिजाइड का, ठीक है, क्योंकि राइट टू रिजाइड के लिए शेयर्ड हाउस होल्ड का होना जरूरी है। अगर शेयर्ड हाउस होल्ड नहीं है तो भैया राइट टू रिजाइड आपको नहीं मिलेगा, राइट टू रिजाइड आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सेक्शन नंबर 18 में हमने क्या कहा था? प्रोटेक्शन ऑर्डर। सेक्शन नंबर 19 में हमने क्या कहा था? अपना रेसिडेंस ऑर्डर। सेक्शन नंबर 20 में हमने क्या कहा था? मॉनेटरी ऑर्डर। सेक्शन नंबर 21 में कस्टडी ऑर्डर। सेक्शन नंबर 22 में कंपनसेशन ऑर्डर, ठीक है जी। क्लियर हो गई मेरी बात यहां तक? बताओ जरा, इजी लग रहा है नहीं लग रहा? समझ में आ रहा है? ठीक है। अब एक छोटी सी बात समझ लेना, हमने अभी क्या पढ़ा था शेयर्ड हाउस होल्ड के ऊपर। शेयर्ड हाउस होल्ड में ना याद रखना, शेयर्ड हाउस होल्ड में अभी हमने पढ़ा कि किराए पे लिया था, यानी कि मान लेते हैं एक लड़का लड़की जो अपना relationship with the nature of marriage किराए पे घर लेके रह रहे हैं, तो ये लड़का हो गया और ये लड़की रह गई, ये अपना रिलेशनशिप In nature of marriage वाले में आ गए। तो लड़की, लड़का लड़की का अपना क्या हो गया, डोमेस्टिक रिलेशनशिप है, हाँ है। तो अगर ये लड़का जो है लड़की के ऊपर क्या करता है, डोमेस्टिक वायलेंस करता है, तो, तो क्या लड़की के पास अधिकार है अपना आ, रिलीफ पाने का पर्टिकुलर कानून के अंदर? बिल्कुल है, क्योंकि मैंने क्या कहा कि डोमेस्टिक वायलेंस होना जरूरी है। डोमेस्टिक वायलेंस हुआ है, हाँ भाई हुआ है, mental, physical, verbal, emotional, sexual, economical, ठीक है, ये सारे तरह के हुए हैं, हाँ जी भाई हुआ है। क्या ये दोनों के बीच में डोमेस्टिक रिलेशनशिप है? हाँ भाई, इनका ऐसा रिश्ता है जो ये लीगली तौर पे शादी रचा सकते हैं और आस पड़ोस के लोगों को भी पता है ये शादी की तरह रहते हैं, दोनों अपना वॉलंटरी तरीके से रह रहते हैं। डी वेलुस्वामी वर्सेस डी पच्चाई एम एल दो हजार ग्यारह सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। तो अब क्या ये अपना, अब यहां पे बात आती है कि ये किराए पे घर है, ये घर क्या है, किराए पे है, और आ, लड़के ने क्या करा, लड़की को घर से बाहर निकाल दिया। तो क्या ये लड़की सेक्शन नंबर सत्रह में राइट टू रिजाइड एज अपना क्लेम कर सकती है कि नहीं जज साहब यहां पे लड़का मेरे को घर से बाहर निकाल रहा है, ये तो गलत बात है, तो मैं कहां जाऊंगी, तो इसको बोलो कि मेरे, मेरे को ऑर्डर पास करो कि मैं मैं इसी घर में रहूंगी, ठीक है। अब इन दोनों की लड़ाई में बेचारा लैंडलॉर्ड जो है पिस रहा है। मान लेते हैं ग्यारह महीने का एग्रीमेंट था, लड़ाई झगड़ा हुआ इनका दसवें महीने में, लड़ाई झगड़ा बढ़ते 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 ग्यारह महीने हो गए, ठीक है। तो लैंडलॉर्ड के साथ इनका किराया का जो रेंट एग्रीमेंट था वो तो खत्म हो गया। इतनी देर में महिला ने क्या कर दिया, राइट टू रिजाइड की एप्लीकेशन मूव कर दी, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आता है, घर किसका है, मालिक कौन है, लैंडलॉर्ड। पिस कौन रहा है, लैंडलॉर्ड। कोर्ट ने अगर क्या जो कोर्ट है क्या वो सेक्शन नंबर 17 का राइट टू रिजाइड इस सिचुएशन में ऑर्डर पास कर सकता है? नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि तुम दोनों के जो झगड़े हैं भैया, तुम दोनों अपना आपस में सुलटाओ, बेचारे लैंडलॉर्ड का राइट जो है इफेक्ट नहीं करेंगे, बेचारे लैंडलॉर्ड का इफेक्ट जो है, जो राइट है हम उसको वॉयलेट नहीं करेंगे, ठीक है। अगर आपका, देखो सिंपल सी बात है, अगर इन दोनों के बीच में अपना रेंट एग्रीमेंट बचा हुआ है तो जब कोर्ट जो है राइट टू रिजाइड का ऑर्डर पास करेगा, ठीक है। अगर इनका रेंट एग्रीमेंट खत्म हो चुका है तो घर जो है एक्चुअल में लैंडलॉर्ड का है, तो उस केस में कोर्ट क्या कहेगा, भाई देखो तुम्हारा रेंट एग्रीमेंट खत्म हो चुका है, यानी कि अब आपस में आप लोगों के पास में कोई भी शेयर्ड हाउस होल्ड नहीं है, तो सॉरी महिला आपके पास कोई शेयर्ड हाउस होल्ड नहीं है, तो आप इसमें राइट टू रिजाइड का ऑर्डर पास हम आपके फेवर में नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। इतनी बात क्लियर हो गई, बताओ, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, अगर आ, अब थोड़ा हस्बैंड वाइफ का एग्जांपल ले लेते हैं। एक, एक हस्बैंड है और एक अपनी वाइफ है, ये घर में रहते हैं, ठीक है, इसमें सास ससुर भी रहते हैं, यानी फादर इन लॉ और मदर इन लॉ भी रहते हैं, ठीक है। और घर किसके नाम है, या तो फादर इन लॉ के नाम है या मदर इन लॉ के नाम है। पति के नाम पे भी कोई चीज नहीं है, पति के नाम पे कोई घर नहीं है, लेकिन ये रहते किसमें, अपने पापा मम्मी के घर में, ये लड़के के पापा मम्मी के घर में लड़का भी रहता है और वाइफ भी रहती है, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब दोनों में डोमेस्टिक वायलेंस हुआ, पत्नी गई अपना सेक्शन नंबर सत्रह के अंदर राइट टू रिजाइड, पति ने घर से बाहर निकाल दिया वाइफ को, ठीक है। तो पत्नी गई सेक्शन नंबर सत्रह में राइट टू रिजाइड का अपना ऑर्डर पास कराने। अब क्वेश्चन ये आता है, क्या यहां पे पत्नी राइट टू रिजाइड अपना क्लेम कर सकती है, पता हो जरा। आप जज की चेयर पे बैठे होंगे तो आप क्या ऑर्डर पास करोगे, दिमाग लगाओ थोड़ा। मैंने आपको सारी बातें बता रखी है कि घर या तो लड़की के नाम होना चाहिए या लड़के के नाम होना चाहिए, ठीक है, या फिर आ, किसी के नाम नहीं है तो जॉइंट फैमिली का प्रॉपर्टी होनी चाहिए जिसमें हिस्सा जो है लड़के को मिले, बट अभी हिस्सा लड़के को मिला नहीं और जॉइंट फैमिली तो ये है भी नहीं, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे सेक्शन नंबर सत्रह का ऑर्डर पास नहीं हो सकता, याद रखना। एक्चुअल में एब्सोल्यूट ओनर कौन है, या तो फादर इन लॉ है या मदर इन लॉ है। भाई अभी अभी इन्होंने प्रॉपर्टी अपनी अपने बेटे के नाम करी है, नहीं करी, ये हो सकता है किसी और को किसी और के नाम कर दे, अपने बहू के नाम कर दे, या दान में दे दे, या एनजीओ में दे दे, हो सकता है ना। तो इसी वजह से कानून की नजर में यह बात क्लियर है कि जब तक लड़के के नाम प्रॉपर्टी नहीं है तो राइट टू रिजाइड का ऑर्डर पास नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर ज्वाइंट फैमिली प्रॉपर्टी है, उसमें अगर कोई प्रॉपर्टी का हिस्सेदार लड़का है, लड़का है अगर हिस्सेदार है, तभी यहां पे राइट टू रिजाइड का या शेयर्ड हाउस की कैटेगरी में एज पर सेक्शन टू एस के अंदर आएगा, आएगा, आएगा। क्लियर हो गई मेरी बात? बताओ, सिंपल सी बात है या नहीं है? चलिए फिर हम आगे और कंटिन्यू करते हैं, ठीक है, हम और आगे कंटिन्यू करते हैं। अब आ जाती है बात सेक्शन नंबर फोर से। अब बहुत इंपॉर्टेंट बातें समझाने जा रहा हूं, अब हम मैं प्रोसीजर वाली बातें करूंगा, ठीक है। देखिए अब इंपॉर्टेंट बात आती है। सबसे पहले पिक्चर चालू होती है, अब डोमेस्टिक वायलेंस हो गया है और डोमेस्टिक रिलेशनशिप में थे, दोनों थे, शेयर्ड हाउस होल्ड में थे, ठीक है, आपस में दोनों का डोमेस्टिक रिलेशनशिप का रिश्ता था, ठीक है, और डोमेस्टिक वायलेंस हो चुका है। अब महिला जो है वो एग्रीड पर्सन है, तो मैंने आपको भी ये चीज सिखाई थी कि या तो महिला खुद जाके कंप्लेन दर्ज कराए, ठीक है, या तो उसके बिहाफ पे कोई भी अन्य व्यक्ति कंप्लेन दर्ज करा सकता है, ठीक है। तो यह बात हमारे को सेक्शन नंबर फोर के अंदर लिखी है, ठीक है। किसी भी व्यक्ति को अगर रीजन टू बिलीव है कि अगर कोई भी डोमेस्टिक वायलेंस का एक्ट हुआ है तो वो भागा भागा जाएगा, भागा भागा जाके इंफॉर्मेशन देगा, किसको? प्रोटेक्शन ऑफिसर को। किसको इंफॉर्मेशन देगा? भागा भागा जाके प्रोटेक्शन ऑफिसर को कि साहब आपको पता है अभी मेरे मोहल्ले में एक महिला रहती है दो, दो घर छोड़ के, उसके साथ उसका पति जो है डोमेस्टिक वायलेंस कर रहा है, ठीक है, तो आप कुछ करिए। तो ऐसे केस में क्या प्रोटेक्शन ऑफिसर एक्शन लेंगे? बिल्कुल लेंगे। अब जिस व्यक्ति अगर प्रोटेक्शन ऑफिसर अपना टिंग टोंग बेल बजाई, उन्होंने पूछा हाँ यहाँ पे किसी ने डोमेस्टिक वायलेंस करा है क्या महिला के ऊपर? अब महिला चुप है, महिला कुछ कंप्लेंट दर्ज नहीं करा रही है, अपने पति के ऊपर कंप्लेंट दर्ज नहीं करा रही है, चुप है। तो ऐसे केस में उल्टा दाव उस व्यक्ति के ऊपर हो सकता है, उस पड़ोसी के ऊपर हो सकता है कि तुमने झूठी कंप्लेंट करी है, यहां तो कुछ भी नहीं हो रहा। तो इसका भी जवाब हमारे को सेक्शन फोर के क्लॉज टू में बोल रखा है कि जो भी व्यक्ति ने अपना इंफॉर्मेशन दिया उसके ऊपर कोई लायबिलिटी नहीं बनती है, सिविल वाली क्रिमिनल वाली, ठीक है, क्योंकि उसने बेचारे ने काम गुड फेथ में करा था, ठीक है। क्लियर हो गई मेरी बात? ये बात हमारे को क्लियर हो जाती है, ठीक है। चलिए अब यहां पे मुद्दे वाली बात, अभी हमने वर्ड क्या पढ़ा? प्रोटेक्शन ऑफिसर। प्रोटेक्शन ऑफिसर को भी अपना एक पुलिस वाले, पुलिस की तरह ही काम होता है उनका, ठीक है। हालांकि वो पुलिस वाला नहीं होता, बट वो काम इन चीजों के लिए होता है, अपना डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस को सुनने के लिए। सेक्शन फाइव में आपको बता रहा हूं कि मैंने अभी, अभी हमने सेक्शन फोर में क्या पढ़ा, कोई भी व्यक्ति या तो एग्री पर्सन या तो कोई भी व्यक्ति अपना डोमेस्टिक वायलेंस का केस दर्ज करा सकता है। सबसे पहले अगर आप भागा भागा जाके सीधा आप सेक्शन नंबर ट्वेल्व के अंदर एप्लीकेशन लगा सकते हो, आपको जानकारी है, आप नॉलेजेबल पर्सन हो, ठीक है, महिला अगर जानकारी रखती है तो वो डायरेक्ट सेक्शन बारह में एप्लीकेशन लगा सकती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर महिला को पता नहीं है कि मेरे साथ ऊपर जो अपराध हुआ है वो एक्चुअल में डीवाई एक्ट के अंदर आता है, मेरे ऊपर जो अपराध हुआ है वो एक्चुअल में domestic violence act एक कानून है, मेरे को कैसे अब अपना प्रोसीजर इस्तेमाल करते हुए रिलीफ मानना चाहिए, तो इसके बारे में देखो बहुत ज्यादा महिलाओं को इसके बारे में जानकारी नहीं होती। तो ये कानून भी आपको इसलिए पढ़ने के लिए कानून ये एग्जाम्स में बोला जाता है ताकि आप जानकारी रखो, लोगों को बीच में अवेयरनेस बता सको, ठीक है। तो इस केस में आगे इसमें यही बता रखा है कि सबसे पहले महिला क्या जा सकती है, महिला या तो कंप्लेंट दर्ज करा सकती है पुलिस वाले के पास, महिला या तो कंप्लेंट दर्ज करा सकती है प्रोटेक्शन ऑफिसर के पास, ठीक है, या तो महिला कंप्लेंट दर्ज करा सकती है एनजीओ के पास भी, ठीक है। समझ आ गई, लिख लो अपनी कॉपीज में। महिला क्या करा सकती है, या तो पुलिस वाले के पास, या तो प्रोटेक्शन ऑफिसर के पास, या सर्विस प्रोवाइडर। अब ये सर्विस प्रोवाइडर कौन होते हैं, इसको आप ब्रैकेट में लिख लेना, एनजीओ वगैरह जो होते हैं ना, जो नारी निकेतन वगैरह होते हैं, जो महिलाओं के लिए अपना एनजीओ खोल के बैठे हैं कि अगर महिला को अगर कोई भी रिलीफ दिलाना हो हम दिलाएंगे, ठीक है। और एट the end अगर आप जाते हो तो मजिस्ट्रेट के पास भी जा सकते हो, सेक्शन नंबर बारह के अंदर। ये बात समझ में आ गई, इतनी सी सिंपल सी बात है, कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है। चलिए अब क्या होगा कि अब जो है अपना अगर पुलिस वाले के पास गए तो पुलिस वाले असिस्ट करेंगे महिला को, अगर प्रोटेक्शन ऑफिसर के पास गए तो प्रोटेक्शन ऑफिसर असिस्ट करेंगे महिला को, अगर एनजीओ के पास गए यानी कि service provider, NGO word use मत करना, सर्विस प्रोवाइडर वर्ड यूज करना। सेक्शन नंबर नाइन के अंदर ये चीज डिफाइन करी हुई है, अभी आगे चल के बताऊंगा, ठीक है। तो सर्विस प्रोवाइडर के अंदर, सर्विस प्रोवाइडर जो होता है वो उसको एनजीओ बोलते हैं। तो ये सभी लोग महिला की मदद करेंगे। क्या मदद करेंगे? एप्लीकेशन बनवाने में, महिला की सेक्शन नंबर बारह की एप्लीकेशन बनवाने में। क्योंकि अगर याद रखना, अगर एप्लीकेशन प्रॉपर नहीं हुई ना तो मजिस्ट्रेट एप्लीकेशन रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो प्रॉपर इसका फॉर्मेट होता है। फॉर्मेट इसका कहां दे रखा है? फॉर्मेट दे रखा है हमारा फॉर्म नंबर टू में। अगर आप बोलोगे तो मैं भी दिखा भी देता हूं फॉर्मेट, ठीक है। दिमाग में क्लैरिटी होना बहुत जरूरी है। मैं एक बार आपको फॉर्म नंबर टू भी दिखा देता हूं। इसका पेज नंबर हम लास्ट पे चलते हैं, ठीक है। शायद यहाँ पे होना तो चाहिए, या तो होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो नहीं होगा, नहीं है भाई, ठीक है, फॉर्म नहीं है भाई इसके अंदर, बट कोई बात नहीं, मैं आपको जब ये वीडियो तो रिकॉर्ड हो रही है ना अभी, तो जब एडिटिंग होगी ना तो मैं डलवा दूंगा ये चीज, ठीक है, मैं डलवा दूंगा आप लोगों के लिए। बट याद रखना फॉर्म नंबर टू की मैं बात कर रहा हूं। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो सेक्शन नंबर बारह के अंदर एप्लीकेशन डलती है, ठीक है, उसका कौन फॉर्मेट कहां पे दिया हुआ है, कौन सा फॉर्मेट है, तो फॉर्म नंबर टू, ठीक है। चलिए अब एक बात बताओ, हम जब आ, हमारे आंखों के आगे अगर कोई अपराध होता है तो हम पुलिस के पास जाते हैं भागे भागे, तो पुलिस वाले क्या दर्ज करते हैं, एफ आई आर। अब ये भी तो एक अपराध है, ठीक है, ये भी तो एक अपराध है, तो यहां पे भी एफ आई आर दर्ज करेंगे पुलिस वाले, प्रोटेक्शन ऑफिसर वाले, एनजीओ वाले नहीं, सर्विस प्रोवाइडर वाले नहीं। तो ये क्या लोग दर्ज करते हैं, ये करते हैं डी I R, Domestic incident report, domestic incident report, इसके बारे में आगे भी कहानी बता रखी है, सेक्शन नंबर 12 के अंदर भी जिक्र है, सेक्शन नंबर 9 के अंदर भी जिक्र है। आप अगर सेक्शन नंबर 9 पढ़ोगे ना, सेक्शन नंबर 9 क्लॉज 1 का बी पार्ट, ठीक है, तब आपको ये बात समझ में आएगी कि जो प्रोटेक्शन पुलिस वाला है, प्रोटेक्शन ऑफिसर है और सर्विस प्रोवाइडर हैं, ये डीआईआर प्रिपेयर करते हैं। डीआईआर का मतलब क्या होता है? डीआईआर एक वो अपनी रिपोर्ट होती है जिसमें महिला से पूरी बातचीत करी जाती है, हाँ महिला आपके साथ क्या हुआ, किसने आपके ऊपर हमला करा, या डोमेस्टिक वायलेंस किसने करा, उसका नाम क्या है, कितनी उम्र का है आपका, उसके साथ में क्या रिश्ता है, और एक्चुअल में उसने आपके साथ में डोमेस्टिक वायलेंस कितनी बार करा, कब करा, ठीक है, ये सब बातें डीआईआर में लिखी जाती है। इन शॉर्ट इंसिडेंट कब हुआ, कितने के, किसने करा, क्यों करा, आपका नाम क्या है, ठीक है, वगैरह वगैरह, ये सब बातें डीआईआर के अंदर लिखी जाती हैं। समझ में आ गई मेरी बात या नहीं? ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं थोड़ी सी, ये बात याद रखिएगा कि यहाँ पे सरकार के यहाँ पे ड्यूटी है कि जब ऐसा कोई अपराध होता है तो यहाँ पे एनजीओ बना के रखे पहले से पहले, ठीक है, प्रोटेक्शन ऑफिसर को अपना अपॉइंट करके रखे पहले से पहले, ठीक है, और अपना कोई भी अगर महिला को लगता है यार मेरे को फ्री लीगल एड की सर्विसेज चाहिए तो फ्री लीगल सर्विस वालों को भी अपना अपॉइंट करके रखे पहले की पहले, ठीक है। और अगर महिला को लगता है कि नहीं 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 मेरे को डोमेस्टिक वायलेंस में नहीं जाना, मेरे को तो अपने पति के ऊपर फोर नाइनटी एट का मुकदमा ही दर्ज करना है, तो इसमें सबसे पहले पुलिस वालों को भी इंस्ट्रक्शन देके रखे पहले की पहले कि देखो अगर ऐसा केस आता है तो आप अगर महिला का महिला को आप ऑप्शन दोगे कि महिला आप डीवाई में जाना चाहती हो या, या फोर नाइनटी एट का मुकदमा दर्ज कराना चाहती हो या दोनों में जाना चाहती हो, तो पुलिस वाले असिस्ट करेंगे इस चीज के लिए, ठीक है जी। अब आप प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली मत सोचना भाई, ठीक है, मैं पहले कह रहा हूं, अभी हम थियोरेटिकल पढ़ रहे हैं, हमारा मेन फोकस क्या है, एग्जाम निकालना। अब प्रैक्टिकल क्या होता है क्या नहीं होता उसको थोड़ा साइड रखो, याद रखना मेरी बात, ठीक है। प्रैक्टिकल तो जब आप जज की चेयर पे बैठोगे ना, तो जज की चेयर के बैठने के बाद यानी आफ्टर योर सिलेक्शन आपको प्रैक्टिकली और भी चीजें बहुत देखने को सीखने को मिलेंगी और सिखाने को भी मिलेंगी, ठीक है। आपको सिखाया भी जाएगा कि थ्योरी के अंदर कुछ और है और प्रैक्टिकली कुछ और है, कुछ कुछ सिचुएशन में ऐसे ही सब जगह होता है। एम आई क्लियर? चलो अब ये शेल्टर होम होते हैं, ठीक है, शेल्टर होम जैसे हो गए ना, अ, महिला को प्रोटेक्शन के लिए नारी निकेतन हो गया, आश्रम हो गया, शेल्टर होम हो गए, तो वो भी बना के रखे पहले के पहले, ठीक है, कि अगर मान लेते हैं बेघर हो गई है महिला, अब महिला को रहने के लिए कहां से हो गया, कोई ना वो थाने में थोड़ी ना रुकेगी, ठीक है, तो कोई एनजीओ हो या कोई शेल्टर होम हो, जो सरकारी अपना शेल्टर होम हो पहले से पहले हर एरिया में बने हुए होते हैं, बहुत सारे बने हुए होते हैं, तो वो अपना प्रोवाइड कराए जाएंगे, ठीक है। अगर कोई मेडिकल फैसिलिटी चाहिए तो डॉक्टर को बुलाया जाएगा, ठीक है, डॉक्टर को बुलाया जाएगा। समझ में आ रही मेरी बात या नहीं? ठीक है, ये इतनी सी बात हमारे को बता रखी है। अब सेक्शन नंबर 8 इंपॉर्टेंट है। सेक्शन नंबर 8 हमारा बात करता है कि अभी हम जो बात कर रहे हैं प्रोटेक्शन ऑफिसर, ठीक है, प्रोटेक्शन ऑफिसर ये है कौन, कौन अपॉइंट करेगा इसे? देखो अपॉइंट कौन करेगा, राज्य सरकार करेगी। तो एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, protection officer is appointed by whom, central government, state government और अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट और डी नन ऑफ the above. आपको टिक करना है स्टेट गवर्नमेंट। स्टेट गवर्नमेंट जो अपॉइंट करती है, ठीक है, कितने चाहिए भाई हमारे को, कितने प्रोटेक्शन ऑफिसर चाहिए हमारे डिस्ट्रिक्ट के अंदर, हमारे एरिया के अंदर। और याद रखना मेन फोकस यही रहता है कि जो प्रोटेक्शन ऑफिसर है ना, खास ये क्या हो, महिला हो। अगर महिला रहेगी ना तो महिला, एक महिला दूसरी महिला की बात अच्छे से पहचान पाएगी। समझ में आ रही मेरी बात? ये लिखा हुआ है ना कि वुमेन होनी चाहिए, जो प्रोटेक्शन ऑफिसर जो है वो महिला होनी चाहिए। इतनी बात क्लियर हो गई आपको?
ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। चलिए अब हम आ जाते हैं सेक्शन नंबर नाइन की तरफ। अब हमने प्रोटेक्शन ऑफिसर, हमने, हमने तो नहीं यार, स्टेट गवर्नमेंट ने, स्टेट गवर्नमेंट ने प्रोटेक्शन ऑफिसर अपना अपॉइंट कर लिया। अब प्रोटेक्शन ऑफिसर अपना अपॉइंट हो जाने के बाद उनकी कोई ड्यूटी व्यूटी तो होगी। तो ड्यूटी क्या है इनकी सबसे पहली, कि अगर वो जो भी उनकी ड्यूटी क्या है कि वो जो है ना मैजिस्ट्रेट की मदद करेंगे, कि जब मैजिस्ट्रेट के पास एप्लीकेशन लगेगी तो मैजिस्ट्रेट बुलाएँगे, हाँ जी प्रोटेक्शन ऑफिसर कौन है जी, आप हो महिला, आ जाओ। तो आप हमारे मैजिस्ट्रेट जो है प्रोटेक्शन ऑफिसर से पूछेंगे, हाँ जी क्या मामला था, महिला से आपने बातचीत करी, महिला से आपने डीआईआर बनाई, आपने जब महिला को देखा वो कैसी सिचुएशन में थी, आपने महिला को शेल्टर होम प्रोवाइड कराया, आपने महिला को मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड कराई, जो सेक्शन नंबर सिक्स में सेक्शन नंबर सेवन के अंदर बता रखी है। तो ये सब ड्यूटी यहाँ पे किसकी है, प्रोटेक्शन ऑफिसर की है, ये सारी ड्यूटी प्रोटेक्शन ऑफिसर की है। अब यहाँ पे महिला जो ये प्रोटेक्शन ऑफिसर है, इनकी सबसे बड़ी ड्यूटी क्या है, इनकी सबसे बड़ी ड्यूटी है ये डीआईआर अपना प्रिपेयर करेंगे, ये अपना डीआईआर अपना प्रिपेयर करेंगे। इतनी बात क्लियर हो रही है, ठीक है। देखो, to make a domestic incident report, मैंने बात बताया था अभी, section number nine clause number, clause number one का B point, domestic incident report वो प्रिपेयर करेंगे। क्योंकि याद रखना जब सेक्शन नंबर बारह की एप्लीकेशन लगती है ना, तो वहाँ पे डीआईआर की भी कॉपी अटैच होती है कि एक्चुअल में मैजिस्ट्रेट को पता तो हो कि प्रिलिमिनरी अपना इंक्वायरी किस तरह से करी गई है, ये महिला है जो रिलीफ मांगने है कौन, इसके ऊपर किसने अपराध करा, रिस्पोंडेंट कौन है, उसका नाम क्या है, ये मेरे जुरिस्डिक्शन में आता है नहीं आता केस, ये सारी बातें डीआईआर के अंदर पढ़ने के बाद में पता लगेंगी। तो ये सारी ड्यूटीज हैं, ठीक है, जो हमारे को बता रखी है कि शेल्टर होम प्रोवाइड कराया नहीं कराया, सर्विस प्रोवाइडर अगर चाहिए नहीं चाहिए, ठीक है, free legal aid free of cost provide कराई गई है नहीं कराई गई है, ठीक है। तो याद रखना ये जो, जो भी ड्यूटी मैजिस्ट्रेट अपना इंपोज करता है प्रोटेक्शन ऑफिसर के ऊपर, वो भी ड्यूटी अपना पूरी करनी होती है। अगर मान लेते हैं महिला को मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं कराई गई है, तो मैजिस्ट्रेट ऑर्डर करेंगे कि बड़े पागल हो यार, तुमने महिला को मेडिकल फैसिलिटी क्यों नहीं प्रोवाइड कराई है, कराओ अभी क्या अभी। तो इस केस में ऑर्डर किया जाता है मैजिस्ट्रेट के द्वारा। तब जब ऑर्डर किया गया है तो पालन करना पड़ेगा। एम आई क्लियर? चलिए सेक्शन नंबर नाइन हमारे को समझ में आ गया, ड्यूटीज क्या क्या होती है, पावर्स क्या क्या होती है हमारे को प्रोटेक्शन ऑफिसर की। सेक्शन नंबर नाइन में अपॉइंटमेंट कहां होता है, सेक्शन नंबर एट में कौन करता है, और ये स्टेट गवर्नमेंट। कोशिश ये रहती है कौन होगी, महिला होगी, ठीक है। अब सेक्शन नंबर टेन की तरफ आ जाते हैं। सेक्शन नंबर टेन हमारी बात करता है सर्विस प्रोवाइडर। सर्विस प्रोवाइडर मैंने आपको बता रखा है एनजीओ, जो काम प्रोटेक्शन ऑफिसर का है ना वही एनजीओ का भी है, ठीक है। बट एनजीओ क्या चलता फिरता कोई भी एनजीओ अपना सेक्शन नंबर टेन के अंदर आएगा नहीं, केवल और केवल वही एनजीओ अपना आएगा जो कि रजिस्टर्ड हो सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के अंदर, ठीक है, या कोई ऐसी कंपनी हो जो रजिस्टर्ड ऑन द कंपनीज एक्ट। हालाँकि 1956 नहीं, अब तो 2013 वाला आ चुका था ना, कंपनीज एक्ट 2013 के अंदर। जैसे कि मान लेते हैं हम लॉयर्स हैं, ठीक है, तो हम लॉयर्स ने अपनी एक कम्युनिटी बनाई, एक कंपनी बनाई कि हम जो है फ्री में महिलाओं की मदद करेंगे, फ्री में उनको इंसाफ दिलाने के लिए मदद करें। हमने कंपनी बना ली, रजिस्टर करा ली और हम अपना काम कर रहे हैं ऐसा ऐसा वेलफेयर के रूप में, बात खत्म। तो हम जो है सेक्शन नंबर टेन के अंदर आ जाएँगे, हम जो है सेक्शन नंबर टेन के अंदर आ जाएँगे। मेरी बात समझ में आ गई आपको ये बात?
ठीक है, तो इनका भी काम क्या होता है, इनका भी काम होता है अपना देखरेख करना महिलाओं को और अपना डीआईआर प्रिपेयर करके मैजिस्ट्रेट के आगे सेक्शन बारह की एप्लीकेशन प्रिपेयर कराने में असिस्ट करना। तो सेक्शन बारह की एप्लीकेशन डीआईआर की रिपोर्ट अपना अटैच करके मैजिस्ट्रेट के आगे पेश करवाना, दैट्स इट। अब हम सीधा जंप करके कहां पे आ जाते हैं, सेक्शन नंबर ट्वेल्व के अंदर आ जाते हैं। अब सरकार की भी ड्यूटी है कि सरकार जो है प्रॉपर टाइमली बेसिस पे अवेयरनेस फैलाती रहे कि देखो देखो सुनो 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 आ, सभी महिला सुनो, अगर आपके साथ डोमेस्टिक वायलेंस होता है तो आप यहाँ पे जाइए, प्रोटेक्शन ऑफिसर को जाइए, एनजीओ के पास जाइए, वो आपकी मदद करेंगे। सेक्शन बारह के अंदर आप अपना रिलीफ क्लेम कर सकते हो या अवेयरनेस फैलाने का सारा का सारा काम गवर्नमेंट का होता है। अब आ जाती है बात सेक्शन बारह, it is also very very important section of for exam purpose. Section बारह के अंदर मैं आपको वर्बली बता देता हूँ। सबसे पहली बात, या तो सेक्शन बारह में एप्लीकेशन किसके द्वारा लगाई जा सकती है, तो भागे भागे सीधा एग्री पर्सन या एनी अदर पर्सन, या प्रोटेक्शन ऑफिसर के मदद लेके, या सर्विस प्रोवाइडर जो सेक्शन टेन में हमने पढ़ा उसकी मदद लेके आप जो मजिस्ट्रेट के पास एप्लीकेशन लगाओगे। अब मजिस्ट्रेट के पास एप्लीकेशन फाइल हो गई है, ठीक है, अब मजिस्ट्रेट के पास एप्लीकेशन फाइल हो गई है, तो मजिस्ट्रेट क्या पढ़ेंगे, अब पढ़ाई लिखाई करेंगे। मजिस्ट्रेट देखेंगे अच्छा महिला ने कौन कौन सी रिलीफ मांगी है, सेक्शन में एटीन वाली मांगी है प्रोटेक्शन वाली, सेक्शन में नाइनटीन वाली मांगी है अपना रेसिडेंस वाली, सेक्शन में ट्वेंटी में मॉनेटरी वाली मांगी है, ट्वेंटी वन में कस्टडी वाली मांगी है, सेक्शन में ट्वेंटी टू में कंपनसेशन वाली मांगी है, या सारी ही मांगी है, ठीक है। तो ये सारी चीजें सेक्शन में बारह मैजिस्ट्रेट जाके पढ़ेंगे। अब मैजिस्ट्रेट सारी बातें पढ़ने के बाद, सारी छानबीन करने के बाद, देखने के बाद मैजिस्ट्रेट उन्हें ऑर्डर पास करेंगे, या तो आ, जो भी 18 की रिलीफ दे, ना 19 की दे, 20 की दे, 21 की दे, 22 की दे, या सारी दे, वो मैजिस्ट्रेट के ऊपर है। लेकिन याद रखिएगा मैजिस्ट्रेट यहां पे जो है कोई भी ऑर्डर पास करने से पहले, कोई भी ऑर्डर पास करने से पहले एक चीज का ध्यान रखेंगे कि क्या यहां पे डोमेस्टिक इंसिडेंट रिपोर्ट को जरूर पढ़ेंगे। यहां पे डोमेस्टिक इंसिडेंट रिपोर्ट को जरूर पढ़ेंगे जो प्रोटेक्शन ऑफिसर ने बना के जमा कराइए या सर्विस प्रोवाइडर ने बना के जो अपना जमा कराइए। तो ये डीआईआर को पढ़े बिना कोई भी मैजिस्ट्रेट ऑर्डर पास नहीं करेंगे, ये बात को याद रखिएगा, ये बात को आप याद रखिएगा। क्लियर हो गई मेरी बात? और हाँ, आ, जो अपना मैजिस्ट्रेट के पास में जो एप्लीकेशन लगा रही है उसका फॉर्मेट कौन सा है? फॉर्मेट मैंने अभी आपको बताया, फॉर्मेट एप्लीकेशन लगाने का फॉर्म नंबर टू, डीआईआर का फॉर्म नंबर वन, ठीक है, क्लियर हो गई मेरी बात? बस ये चीज को याद रखना। ये डीआईआर का हो गया, ये सेक्शन नंबर बारह का हो गया, ठीक है, ये बात को याद रखिएगा। अब आ जाती है बात मुद्दे की। अब मैजिस्ट्रेट के ऊपर भी तो ड्यूटी लगानी है कि मैजिस्ट्रेट जो है कितने टाइम के अंदर अंदर अपना आ, केस को डिस्पोज ऑफ करेंगे और कितने टाइम में नोटिस भेजेंगे, पहली हियरिंग कब रखेंगे। तो ये टाइम पीरियड है, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ सकता है। देखो सबसे पहली बात, जब मैजिस्ट्रेट के पास एप्लीकेशन आ गई है तो अब मैजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी है, ठीक है, मैजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी है क्लॉज फोर के अंदर कि तीन दिन के अंदर अंदर first date of hearing fix करेंगे। जैसी एप्लीकेशन फाइल हुई है तो तीन दिन के अंदर अंदर पहली हियरिंग होनी ही चाहिए। अब उसमें रिस्पोंडेंट आए या ना आए हमें उस परवाह नहीं है, पहली हियरिंग तो तीन दिन के अंदर अंदर होनी चाहिए। बात खत्म हो जाती है और पूरा का पूरा मामला सिक्सटी डेज में खत्म हो जाना चाहिए। पूरा का पूरा मामला जिस दिन एप्लीकेशन फाइल हुई है उसके तीस दिन के, साठ दिन के अंदर अंदर, ठीक है, साठ दिन के अंदर अंदर अपना डिस्पोज ऑफ हो जाना चाहिए। इतनी बात क्लियर हो गई, सिंपल सी बात है, कोई कॉम्प्लिकेटेड बात नहीं है, ठीक है। चलिए अब सेक्शन नंबर थर्टीन हमारे को क्या बताता है? अब एक बात बताओ यार, जब मजिस्ट्रेट के पास एप्लीकेशन लगी है तो मजिस्ट्रेट नोटिस तो भेजेंगे ना रिस्पोंडेंट को कि नोटिस रिस्पोंडेंट आ जाओ हमारे पास, हम तीन दिन के अंदर ना एप्लीकेशन ये पहली हियरिंग करें, आ जाओ कि हम तुम एग्री पर्सन का भी पक्ष सुनेंगे, तुम्हारे भी पक्ष सुनेंगे, तो आ जाओ दोनों। तो ये बात रखेंगे ना, बिल्कुल रखेंगे, क्यों नहीं रखेंगे। तो इसीलिए यहां पे एक बात हमारे को क्लियर कर दी गई है कि यहां पे नोटिस भेजा जाएगा, तो नोटिस बना के तैयार करेंगे मजिस्ट्रेट साहब, वो देंगे किसको? प्रोडक्शन ऑफिसर। प्रोडक्शन ऑफिसर जाएगा भागा भागा किसके पास? रिस्पोंडेंट के घर पे, रिस्पोंडेंट को दिया जाएगा। तो दो दिन के अंदर अंदर नोटिस भेजा जाएगा रिस्पोंडेंट को, ये बात याद रखिएगा। तो अभी तीन बातें बताइए, तीन दिन के अंदर अंदर पहली हियरिंग, साठ दिन के अंदर पूरा केस डिस्पोज ऑफ सेक्शन थर्टीन में, दो दिन के अंदर अंदर नोटिस सर्व हो जाना चाहिए। सिंपल बात, क्लियर बात। बताओ कोई दिक्कत परेशानी हो तो बता दो, कोई दिक्कत परेशानी हो तो ठीक है। अच्छा एक छोटा सा पॉइंट और याद रख लो अपना। अब एक बात बताओ, साठ दिन यार, साठ दिन, सिक्सटी डेज में अपना केस डिस्पोज ऑफ होगा, तो इतने टाइम में तो बहुत बहुत टाइम बीत जाएगा साठ दिन में। अब साठ दिन में महिला क्या बेघर रहेगी या बिना पैसे के रहेगी? भाई पैसे उसका दवाई का खर्चा होगा, मान लेते शुगर है तो इंसुलिन के इंजेक्शन, दवाइयों का खर्चा भी तो होता है, तो महिला के पास तो कोई पैसे वैसे है ही नहीं। तो उस टाइम के इसके लिए, इसके रिलीफ के लिए यहां पे मजिस्ट्रेट क्या कर सकते हैं, एक इंटरिम ऑर्डर पास कर सकते हैं, एक इंटरिम ऑर्डर पास कर सकते हैं, जो बात करता है हमारा सेक्शन नंबर ट्वेंटी थ्री में। अब इंटरिम ऑर्डर पास करने के लिए महिला को एफिडेविट कोर्ट में जमा कराना होता है, महिला को कोर्ट में एफिडेविट जमा कराना पड़ता है, एफिडेविट, ठीक है। अब ये एफिडेविट का फॉर्मेट कहां है? फॉर्म नंबर थ्री में, बात खत्म। तो फॉर्म नंबर वन किसका फॉर्मेट है? डीआईआर का। फॉर्म नंबर टू किसका फॉर्मेट है? सेक्शन बारह के एप्लीकेशन का। फॉर्म नंबर थ्री किसका फॉर्मेट है? ये एफिडेविट का। एफिडेविट किसके काम आता है भाई? अगर आपको कोई भी अपना इंटरिम ऑर्डर पास करवाना है सेक्शन ट्वेंटी थ्री में, तो सेक्शन ट्वेंटी थ्री की एप्लीकेशन भी लगाई जाती है कि जैसा आप अभी जब तक केस आप डिसाइड कर रहे हो कर रहे हो, जो आपको करना है करो, लेकिन जैसा प्लीज अभी इंटरिम ऑर्डर तो हमारे फेवर में पास करा दो, कुछ पैसे दिलवा दो, ताकि महिला को जो मेडिकल खर्चा है, जो फैसिलिटी है, या उसके घर में छत है, या खान पान के लिए, या कुछ भी एक्स वाई जेड उसके लिए, या महिला का बच्चा है, बच्चे की स्कूल फीस जानी है, ठीक है, तो उसका खर्चा तो दिला दीजिए जैसा एटलीस्ट इतने टाइम में साठ दिन के अंदर बच्चा मेरा बिना फीस के पढ़ेगा, स्कूल वाले निकाल देंगे, ठीक है। तो ऐसा कोई भी ऑर्डर पास किया जा सकता है, ठीक है। तो इससे हमारे को क्या समझ में आया कि सेक्शन नंबर बारह plus form number two plus section number twenty three plus form number three. बताओ जरा मुश्किल लगा क्या? बारह में मेन केस वाला साठ दिन के अंदर डिस्पोज ऑफ होगा, इसमें in the mean time section twenty three के एप्लीकेशन भी फॉर्म नंबर थ्री के एफिडेविट जमा करा के आप अपना इंटरिम ऑर्डर पास करवा सकते हो, ठीक है जी। समझ में आई मेरी बात? चलो अब दोनों पार्टीज आ गई है, नोटिस भेज दिया पार्टीज को हमने, ठीक है, कि पहले तो सेक्शन बारह के अंदर एप्लीकेशन में एग्री पर्सन आ गई, फिर नोटिस भेज के रिस्पोंडेंट को बुला लिया, अब दोनों पार्टीज आ गई। कोर्ट का मेन कंसर्न पहले क्या रहेगा, या दोनों की काउंसलिंग करा लो, दोनों का दिमागी तौर पे हमारे को नहीं लगता ठीक है मामला, दोनों के रिश्ते अपना बिगड़ने बिगड़ने से अच्छा है पहले इनकी काउंसलिंग करा लो यार, ठीक है। तो काउंसलिंग कराने के लिए यहाँ पे सेक्शन नंबर 14 की बात करी जाती है कि दोनों की अपनी काउंसलिंग करा लो, सेक्शन नंबर 14, ठीक है, कि अगर इनका मामला सुलझ सकता है, दोनों अपने आप को समझ सकते हैं एक दूसरे को, तो बढ़िया है। एक बात वो कहेगा, एक बात वो कहेगी, दोनों की अपनी बातें सुन के काउंसलर को बिठा दो कि हाँ भाई तुम दोनों क्या चाहते हो, तुम्हारा लड़ाई झगड़ा कौन से मुद्दे के ऊपर होता है, मैं सुनने के लिए बैठा हूं, तो मैं एक पक्ष तुम्हारा सुनूंगा, एक पक्ष तुम्हारा सुनूंगा, तो काउंसलिंग करवा लो इनकी, ठीक है। काउंसलिंग से अगर मामला हो गया तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। और सेक्शन 15 में क्या है, अब बेचारा बच्चा भी तो अगर है तो बच्चा भी तो बेघर घूम रहा है, तो बच्चे को भी यहाँ पे अगर कोई असिस्ट कराना है तो वेलफेयर एक्सपर्ट यहाँ पे अपॉइंट कर दिया जाएगा बच्चे वगैरह के लिए, ठीक है, समझ में आ गया? और मैं अगर महिला को भी चाहिए अगर कोई वेलफेयर एक्सपर्ट तो उसके लिए भी मैसेज जो है प्रोवाइड करा देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है, सेक्शन नंबर 16 इंपॉर्टेंट है, याद रखना। जो भी प्रोसीडिंग चल रही है डीवाई की वो गुप्त गुप्त चलेंगी, ओपन कोर्ट में नहीं चलेंगी, यानी कैमरा, कैमरा मतलब गुप्त प्रोसीडिंग चलेंगी। तो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो डोमेस्टिक वायलेंस की प्रोसीडिंग है वो गुप्त होती है, कैसे होती है? आप बोलोगे गुप्त होती है, गुप्त मतलब कैमरे पे होती है। तो ये बात कहां लिखी है? सेक्शन नंबर 16 में लिखी हुई है। सेक्शन नंबर 17 में आपको बता चुका हूं, सेक्शन नंबर 17 में आपको बता चुका हूं right to right share order. Protection order में आपको इसके अंदर बस आप बेसिक बातें समझ लीजिए कि अगर मान लेते हैं प्रोटेक्शन ऑर्डर कब दिया जाता है, अगर कोई मार पिटाई करता है, हाथापाई करता है, ठीक है, या तो ऐसे केस में प्रोटेक्शन ऑर्डर दिया जाएगा कि तुम हाथापाई नहीं करोगे, जहां महिला रहती है, जिस कमरे में महिला रहती है तुम महिला के कमरे में नहीं घुसोगे, कम, महिला के घर में नहीं घुसोगे, ठीक है, और महिला से कम्युनिकेट करने की बात नहीं करोगे, उसको फोन नहीं करोगे, उसे व्हाट्सएप नहीं करोगे, उसे ईमेल नहीं करोगे, उसे सोशल मीडिया पे फोन करके उसकी बेल बजा के टिंग टोंग टिंग टोंग, या कोई लेटर उसको ईमेल बाई पोस्ट उसको लेटर नहीं भेजोगे, ठीक है। और दोबारा आप जो है, ठीक है, और अगर मान लेते हैं महिला और आदमी का आपस में जॉइंट अकाउंट है तो आप जो है दोनों का जो जॉइंट अकाउंट है वो बरकरार रहेगा, आप जॉइंट अकाउंट को एलिनेट नहीं करोगे, लॉकर को एलिनेट नहीं करोगे, कोई भी प्रॉपर्टी के दोनों अपना है हिस्सेदार तो वो एलिनेट नहीं करोगे। अगर जो स्त्री धन है, जो शादी में वो अपना स्त्री धन लेके आई थी, अगर वो तुम्हारे पास है तो वो तुम उसको बेचोगे नहीं, उसको खराब नहीं करोगे, डिस्ट्रॉय नहीं करोगे। ये सारे प्रोटेक्शन ऑर्डर होते हैं। सेक्शन नंबर 20 के अंदर हमने बात करा था, नहीं सॉरी 18 में प्रोटेक्शन ऑर्डर, 19 में रेसिडेंस ऑर्डर। अगर मान लेते हैं कि यहाँ पे आ, महिला को अगर घर, अलग घर तुम रहने के लिए दोगे, उसका किराए का खर्चा तुम भरोगे, या महिला के पास अपना घर है तो महिला के घर में तुम परेशान नहीं करोगे, महिला के घर में घुसने के बाद में, ठीक है, समझ में आ गई मेरी बात। या फिर यह भी ऑर्डर किया जा सकता है कि महिला इसी घर में रहेगी, तुम बाहर निकलो, तुम दूसरे घर में रहो, या तुम इसी घर में रहो, महिला को दूसरे घर का अरेंजमेंट करके दो, उसका रेंट तुम पे करोगे, ये अपना रेसिडेंस, रेसिडेंस ऑर्डर हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे और अगर जो भी मान लेते हैं लड़के के अपने कोई भी रिश्तेदार और लोग हैं जो महिला को डोमेस्टिक वायलेंस कर सकते हैं या कर रहे थे या करने वाले हैं, ठीक है, अपना बदला निकालने के लिए हमारे लड़के के ऊपर तुम जो है केस दर्ज कराओगी, तो ऐसे केस में यहां पे बोला जा सकता है कोर्ट के द्वारा भी, इन रिश्तेदारों को भी बाहर निकालो घर से, इन रिश्तेदारों को भी घर से बाहर निकालो, ये महिला रहेगी इस घर में। लेकिन यहां पे याद रखिएगा प्रोवाइजो भी है इसका अपना, ठीक है, ये रहा प्रोवाइजो में जो क्लॉज बी है, क्लॉज बी के अंदर क्या है, directing the respondent to remove himself from the shared household, ठीक है। अब रिस्पोंडेंट मैंने आपको क्या कहा था, एक महिला भी हो सकती है, महिला मतलब सास, बहू, सास, ताई जी, ताऊ जी, जो भी नंद नंद वगैरह। तो इसके अंदर ये बोला हुआ है कि अगर मान लेते हैं कोर्ट ने क्लॉज बी वाला ऑर्डर पास कराया, तो अगर क्लॉज बी के अंदर अगर रिस्पोंडेंट महिला है, सास है, नंद है, ताई है, तो उनके खिलाफ ये वाला ऑर्डर पास नहीं करा जाएगा। मतलब कि शेयर्ड हाउस होल्ड में से सास को घर से बाहर निकालो, ताई जी को घर से बाहर निकालो, नंद को घर से बाहर निकालो, ये वाला ऑर्डर पास नहीं किया जाएगा इन केस ऑफ महिला। लेकिन अगर चाचा है, ताऊ है, इनको घर से बाहर निकलवाया जा सकता है। इतनी बात समझ में आई नहीं आई ये बताओ, ठीक है। ट्वेंटी में मॉनेटरी रिलीफ, मॉनेटरी रिलीफ हमारे को सेक्शन ट्वेंटी में बता रखी है कि अगर तुम्हारे हरकतें करने की वजह से हस्बैंड भाई या बॉयफ्रेंड या फादर या कोई भी एनी पर्सन जो रिस्पोंडेंट हो सकता है, तुम्हारे हरकतें करने की वजह से महिला को इतना टॉर्चर फेल, फेस करना पड़ा, इसने जॉब छोड़ दी, इसकी लॉस ऑफ अर्निंग हुई, मेडिकल एक्सपेंसेस, ठीक है, और तुमने जो इतनी लड़ाई झगड़ा करा है कमरे का, तुमने मतलब जैसे कि तुम लड़ाई झगड़े में सामान भी टूटता है ना, पटक के फेंकते हैं, मोबाइल तोड़ देते हैं, ठीक है, तो जो तुमने डिस्ट्रक्शन करा है, डैमेज करा है, रिमूव करा है कोई भी प्रॉपर्टी को, ठीक है, वो मूवेबल प्रॉपर्टी है, इमूवेबल प्रॉपर्टी है, दीवार पे तुमने जो है हथौड़े मार दिए, दीवार तोड़ दी हो, तो उसका खर्चा, तो ये सारे का सारा खर्चा मिला के जो महिला है वो क्लेम कर सकती है एज अ मॉनेटरी रिलीफ के एप्लीकेशन अपनी जब सेक्शन बारह में फाइल करेगी ना उसके बाद। ट्वेंटी वन बात करता है हमारे custody order. Custody order notwithstanding anything contained under any for the time in the magistrate pass hearing the this. जो देखो बच्चे की कस्टडी, कोर्ट जो है ना पहले ना कस्टडी ऑर्डर पास करने से पहले वेलफेयर देखता है कि बच्चे का वेलफेयर कहां पे होगा। अगर कोई बच्चा है, ठीक है, टेम्परेरी कस्टडी ग्रांट करता है, अगर कोई बच्चा है या कोई बच्चे हैं, एक से ज्यादा बच्चे हैं, तो उनकी कस्टडी किसके हाथों में देना सही रहेगा, बाप के या मां के, ये भी चेक करा जाएगा, ठीक है। समझ में आई मेरी बात या नहीं? कंपनसेशन ऑर्डर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, कंपनसेशन ऑर्डर कि भाई ठीक है, ये सेक्शन 18 भी ठीक है, 19 भी ठीक है, 20 भी ठीक है, 21 भी ठीक है। अब दिमागी तौर पे उसका क्या, महिला के दिमागी तौर पे भी तो तुमने परेशान करा है, दिमागी तौर पे भी तो उसको स्ट्रेस हुआ है, अभी तो जो तुमने नुकसान करे उसकी भरपाई भरी है, बात करी है हमने, लेकिन दिमाग की भरपाई कैसे भरोगे? तो उसके लिए भी कंपनसेशन ऑर्डर यहाँ पे, जैसे तुमने मेंटल टॉर्चर करा महिला को, मेंटल टॉर्चर करा, इमोशनल टॉर्चर करा, ठीक है, जिसकी वजह से महिला सदमे में चली गई, रात भर रोती रही, ठीक है, अपने कस, अपने आप को कोसती रही, तो उसका खर्चा कौन देगा? तो उसका भी खर्चा कंपनसेशन ऑर्डर के लिए मैजिस्ट्रेट जो है डिसाइड कर सकता है। एम आई क्लियर? बताइए, ठीक है। अब देखो सेक्शन 18 का ऑर्डर 19, 20, 21, 22, मैजिस्ट्रेट ने ऑर्डर कर दिया कि यहां पे रिस्पोंडेंट तुम्हारे को पे करना पड़ेगा, ठीक है, तुम्हारे को पे करना पड़ेगा। लेकिन रिस्पोंडेंट निकला जिद्दी इंसान, जिद्दी इंसान निकला कि भाड़ में जाए, कौन है कोर्ट, कौन है जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास, मैं नहीं मानता उनकी बात। तो ऐसे केस में मनमाना भी आता है, ऐसे केस में मनमाना भी आता है।
तो मान लेते हैं अगर जो रिस्पोंडेंट है उस जिसको कोर्ट ने ऑर्डर करा 18 वाला, 19 वाला, 20 वाला, 21 वाला या 22 वाला, ठीक है, वो अपनी मनमानी कर रहा है, तो इस केस में यहाँ पे अगर वो अपनी मनमानी कर रहा है, कंप्लायंस नहीं कर रहा, पैसे नहीं दे रहा, या घर से बाहर नहीं निकल रहा है, या महिला को परेशान करे जा रहा है, टॉर्चर करे जा रहा है बार बार, ठीक है, तो इस केस में क्या किया जा सकता है, उसके लिए हमारे को सेक्शन 31 का क्लॉज नंबर 1 जाना पड़ेगा। ठीक है, देखो penalty, penalty for breach of protection order by the respondent. तो अगर नॉन कंप्लायंस करते हो तो इट इज कस्टडी ऑर्डर का, तो ये क्या है अपने आप में पनिशेबल ऑफेंस है, ये अपने आप में क्या है, पनिशेबल ऑफेंस है, तो इट इज पनिशेबल ऑफेंस। कितने साल की सजा मिलेगी? एक साल की सजा या बीस हजार रुपए का जुर्माना होगा, या फिर बीस हजार रुपए का जुर्माना लगेगा, या दोनों लगेगा। ये बात याद रखना कि अगर आपको प्रोटेक्शन ऑर्डर 18 में पास करा गया है और आप अपनी मनमर्जी कर रहे हो तो कोई बात नहीं, कोर्ट भी अपनी मनमर्जी करेगा। कोर्ट या तो इनकी पिंकी खोल के, इनकी पिंकी करके या तो आपके ऊपर एक साल की सजा लगा देगा, या बीस हजार रुपए का जुर्माना लगा देगा, या दोनों लगा देगा। आपने अपनी मर्जी करी, अब कोर्ट भी करेगा अपनी मर्जी। सेक्शन नंबर 31 के अंदर ये अधिकार दिया हुआ है। ठीक है, क्लियर हो जाती है मेरी बात या नहीं? एक ना सेक्शन नंबर 25 भी याद, याद रखिएगा। सेक्शन नंबर 25 में ना अधिकार दिया हुआ है कि जो भी कोई कोर्ट ने ऑर्डर पास करा, कितने भी रुपए का पास करा, तो बाद में चल के ना इसको ऑल्टर भी किया जा सकता है। ये एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है, आ सकता है कि क्या ऑल्टर किया जा सकता है कोई भी अमाउंट जो भी कोर्ट ने ग्रांट करा 18 में, 19 में, 20, 21, 22 में, तो यस ऑल्टर किया जा सकता है एज पर सेक्शन 25। ठीक है, 25 है ना, हाँ क्लियर हो गई मेरी बात, ये बात समझ में आ गई? बताओ हाँ या ना, चैट बॉक्स के अंदर बताते चलो मेरे को यार, ऐसे काम नहीं चलेगा। ठीक है, अब यहाँ पे क्वेश्चन छोटा सा और मैं आपको सिखा देता हूं। देखो जुरिडिक्शन, अब मैं कौन सी कोर्ट के आगे सेक्शन 12 की एप्लीकेशन लगाऊँगी, ठीक है, महिला के बिहाफ पे अगर मैं बात करूँ, देखो जहाँ पे महिला या तो रहती है या पर्सनली वर्क्स फॉर गेन करती है या कैरीज ऑन बिजनेस करती है, तो वहाँ पे आप अपना एप्लीकेशन लगा सकते हो। ठीक है, मैं आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ कि जो एग्री पर्सन है यहाँ पे वो रहती है या कैरीज ऑन बिजनेस करती है या पर्सनली वर्क्स फॉर गेन करती है, या फिर जहाँ पे रिस्पोंडेंट रहता है, कैरीज ऑन बिजनेस या एम्प्लॉयड हो, वहाँ पे भी आप अपना, अपना केस दर्ज करा सकते हो। सीधी सी बात है, क्लियर हो गई मेरी बात? ठीक है, अब एक लास्ट पॉइंट एक छोटा सा और समझ लीजिए मेरे कहने से। ठीक है, मान लेते हैं प्रोडक्शन ऑर्डर पास हो गया, कोर्ट ने प्रोडक्शन ऑर्डर पास कर दिया, अब अगर उसकी अपील फाइल करनी है तो क्या अपील फाइल करी जा सकती है? अच्छा एक बात बताओ कॉमन सेंस से, अगर कोई order judicial magistrate first class के द्वारा पास करा जाता है, ठीक है, अगर कोई order judicial magistrate first class के द्वारा अगर पास करा जाता है तो उसकी अपील कहाँ डलती है? डीजे के पास या सेशन जज के पास, है ना? तो अभी वहीं डलेगी, अभी वहीं डलेगी। ये बात हमारे को सेक्शन नंबर 29 के अंदर बताई हुई है, ये बात हमारे को सेक्शन नंबर 29 के अंदर बता रखी है। कितने दिन में डलेगी? 30 दिन का टाइम होता है, यहां लिखा भी होगा, हाँ लिखा हुआ है 30 डेज। ठीक है, तो अपील कहाँ डलेगी? डीजे के पास, डीजे के पास, यानी कि कोर्ट ऑफ सेशन, डिस्ट्रिक्ट जज बोल लो, सेशन जज बोल लो, कोर्ट ऑफ सेशन बोल लो, बात एक ही है। ठीक है, बात एक ही नहीं होती, मतलब तो सिविल क्रिमिनल का बस जुरिस्डिक्शन का फर्क होता है। ठीक है, 30 डेज के अंदर अंदर आप अपील फाइल कर दोगे तो फिर और बल्ले बल्ले हो जाएगी। एम आई क्लियर? ठीक है, चलो, वैसे तो इसका नेचर क्या है, हमारा domestic violence act का नेचर क्या है, सिविल। लेकिन अगर ये क्रिमिनल वाले जो ब्रीच वाला है, एक साल की सजा देना, बीस हजार रुपए का जुर्माना लगाना, अगर जो रिस्पोंडेंट है वो अपनी मनमर्जी कर रहा है, तो जब अगर कोर्ट के पास मामला आता है, देन कोर्ट के पास जो मामला आ रहा है उस टाइम पे वो क्रिमिनल कोर्ट बन जाएगा। हालांकि वरना ये सिविल कोर्ट, सिविल मुकदमा है, सिविल लॉ की तरह ये डील करा जाता है। ठीक है जी, चलो this is all about today's class. I hope आपको domestic violence act पूरा का पूरा मेरे से पढ़ने के बाद में मजा आया होगा। अब जिम्मेदारी आपकी है, जितने प्रोविजंस मैंने आपको इंपॉर्टेंट मार्क करवाए ना, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको अपना नोट डाउन कर लीजिएगा एंड इसको नोट डाउन करने के बाद में अपना रिवाइज करिएगा और थोड़ा सा इधर उधर के प्रोविजन भी चेक करिएगा। साथ में जितनी ज्यादा रिवीजन उतना बेहतर आप इंसान बनोगे, जितने ज्यादा आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा उतना एग्जाम में अच्छा कर पाओगे। साथ ही में अपने एमसीक्यू क्वेश्चन भी ज्यादा से ज्यादा सॉल्व करिएगा, करिएगा, करिएगा। मेरी बात समझ में आई, याद रखना। और अगर आपको मेरे judiciary बैचेस ज्वाइन करने हैं तो हमारी एप्लीकेशन है, यहाँ पे आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई भी दे रहा होगा। Google PlayStore के ऊपर जाइएगा, Smart & Legal Guidance अपना डालने के बाद में तो आप यहाँ पे देखो, मैं आपको यहाँ पे शो भी कर देता हूँ। ठीक है, हमारा Google PlayStore मैंने अपना ओपन कर लिया मोबाइल के अंदर भी, आप लोग भी अपने मोबाइल के अंदर Google PlayStore ओपन कर सकते हो। तो यहाँ पे बस मुझे लिखना है Smart & Legal Guidance, ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन भी आ जाएगा, स्मार्ट एंड लीगल खोल दूंगा तो यहाँ पे ये वाली जो हमारी एप्लीकेशन है, ये वाली Smart & Legal Guidance, ये एप्लीकेशन आप अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड करके सारे बैचेस बहुत अच्छे डिस्काउंट के अंदर, रिकॉर्डेड क्लासेस, लाइव क्लासेस, नए नए बैचेस भी आपको मिल जाएंगे। अभी हम आगे चल के, अ, पच्चीस जून के बाद में TPA, transfer of property act हम अपना शुरू करेंगे विद ऑल लेटेस्ट अमेंडमेंट्स। सारी की सारी लेटेस्ट अमेंडमेंट के साथ में हम अपना टीपीए एक्ट अपना शुरू करने वाले हैं। दो हज़ार चौबीस तक की जो भी अमेंडमेंट आई है वो सारी पढ़ेंगे। ठीक है, तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं वो अपना बैच अपना ज्वाइन कर लेना। अभी अपडेट नहीं है, बाद में अपडेट हो जाएगा। और इन द मीन टाइम आपको अगर ये वीडियो पसंद आई है, लाइक करके लोगों को शेयर करके अवेयरनेस जरूर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद। और अपना कमेंट बॉक्स के अंदर अपना एक जो भी आपका सजेशन रहा हो और आपको पसंद आई है नहीं आई है, क्या आपको फील हुआ है क्लास देखने के बाद में, प्लीज और प्लीज अपना कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद, मिलते हैं।